हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। पीडब्ल्यू के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है, आप सभी का welcome है। मैं सुब्रत कुमार आज आप सभी के समक्ष यूपीपीसीएस पेपर सिक्स को लेकर आया हूं। इस यूपीपीसीएस पेपर सिक्स की एक सीरीज चलेगी। इस सीरीज में हम यूपीपीसीएस पेपर सिक्स के जो महत्वपूर्ण टॉपिक होंगे उस टॉपिक को कवर करेंगे। उस टॉपिक से जो अब तक प्रश्न पूछे गए हैं उस प्रश्न की चर्चा करेंगे, उस प्रश्न का मॉडल आंसर क्या होना चाहिए इस बात की चर्चा करेंगे और आने वाले आगामी परीक्षा में यूपीपीसीएस इस पेपर से कैसे प्रश्न पूछ सकती है इस पर भी चर्चा करेंगे। तो आइए बिना वक्त गवाए हम पेपर शुरू करते हैं, हम अपने अध्ययन की स्ट्रेटेजी शुरू करते हैं और देखते हैं कि यूपीपीसीएस में पेपर सिक्स को क्यों इंपॉर्टेंट दिया गया या पेपर सिक्स में कौन-कौन से टॉपिक कवर किए गए, और फिर हम यह भी देखेंगे कि कैसे इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते रहते हैं। सबसे पहले हम किसी टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले, मेरा आज का विषय बुंदेलखंड है और मैं बुंदेलखंड को इसलिए भी प्रीफर किया हूं या इसलिए भी इसका चयन किया गया है क्योंकि पिछले वर्ष के अलावा भी 2008 में जब जीएस मेंस जीएस हुआ करता था उस समय भी बुंदेलखंड से प्रश्न पूछे गए हैं, 2010 में भी प्रश्न पूछे गए हैं और जैसे ही यूपीपीसीएस ने अपना पैटर्न चेंज किया, इस पैटर्न के तुरंत बाद that mean उसी ईयर में बुंदेलखंड से इसने प्रश्न पूछा। That means UPPCS को या आयोग को यह लगता है कि बुंदेलखंड एक उत्तर प्रदेश का कोर एरिया है और इसके बारे में सबको जानना चाहिए। तो इसको कैसे किस रूप में जानना चाहिए, परीक्षा के लिए यह कितनी उपयोगी है, आपकी जानकारी के लिए कितनी उपयोगी है, हम इन सारी बातों पर चर्चा करेंगे। क्योंकि देखिए आप जितने भी बच्चे ऑनलाइन हमें देख रहे हैं इसमें से कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अभी टेंथ ट्वेल्थ किया होगा, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो ग्रेजुएशन किए होंगे, उनका स्ट्रीम अलग रहा होगा, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो पीजी किए होंगे या जिनका बैकग्राउंड टेक्निकल होगा, मेडिकल होगा। लेकिन जब आप आयोग की इस परीक्षा में बैठते हैं तो आप समकक्ष होते हैं। आयोग को इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आपका बैकग्राउंड क्या है। उसने एक पैटर्न डिजाइन किया हुआ है, एक सिलेबस डिजाइन किया हुआ है और उस सिलेबस के आधार पर वह आपसे प्रश्न बनाए, वह आपसे प्रश्न पूछेगी और आपको उसका आंसर उसी के सीमित शब्दों में देना है। जैसे आपने, यदि आप लोगों के पास, किन्हीं के पास यूपीपीसीएस का सिलेबस हो और उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो, तो मैं तो सबसे पहले अनुरोध अपने बच्चों से यही करता हूं कि आप जब भी किसी क्लास को स्टार्ट करें, जब भी किसी विषय के बारे में जानना शुरू करें या उसे पढ़ना शुरू करें, तो आप उस तैयारी के दौरान सबसे पहले सिलेबस को देखें, सिलेबस के बाद क्वेश्चन पेपर को देखें, ताकि उस सिलेबस में कौन-कौन से टॉपिक को इसने हाईलाइट किया है आयोग ने और उस हाईलाइटेड टॉपिक से कैसे प्रश्न बन रहे हैं।
तो इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हमने यह क्लास डिजाइन किया है और इस क्लास की एक क्रमबद्ध सीरीज होगी जिसमें हम यूपीपीसीएस पेपर सिक्स के उन सारे टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्योंकि यह यूनिवर्सिटी की परीक्षा नहीं है, क्योंकि यूनिवर्सिटी की परीक्षा में लोग पास आसानी से हो जाते हैं और जब आयोग कोई परीक्षा लेती है तो इसमें पास करना बहुत मुश्किल होता है। इसमें कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो आपके तैयारी की तुलना में बहुत अधिक तैयारी किए होते हैं, या बहुत ऐसे विद्यार्थी होते हैं या बहुत ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनका बैकग्राउंड इतना अच्छा होता है कि वो उस विषय पर उनकी पकड़ ज़्यादा अच्छी होती है। लेकिन कुछ बच्चे नॉर्मल होते हैं जो किसी दूसरे बैकग्राउंड से उठकर आए होते हैं, उनका मेडिकल होता है, इंजीनियरिंग होता है या फिर कॉमर्स बैकग्राउंड से होंगे, साइंस बैकग्राउंड के होंगे और उन्हें जनरल स्टडीज पढ़ना है, उन्हें फिर से इतिहास, भूगोल, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स इस तरीके की चीजें पढ़नी होती है जो उन्होंने नाइन टेंथ में पढ़कर ही छोड़ दिया था। तो हमारा, हमारी कोशिश है कि इस पूरी सीरीज में हम बॉटम टू टॉप लेकर चलें। Bottom to top that means कहने का अर्थ है कि जो बच्चे बेसिक नॉलेज में हैं उनको, उनके लिए भी लाभदायक हो, उनको भी समझ में आए, और जो बच्चे तैयारी कर चुके हैं उन्हें रिवीजन की आवश्यकता है, उनके लिए भी यह उपयोगी हो। तो हम लोग कवर करेंगे इस टॉपिक में सबसे पहले बुंदेलखंड महत्वपूर्ण क्यों है, आयोग ने इसे ही क्यों चुना और आयोग इसे प्रश्न क्यों बना रही है। फिर उसका परिचय देखेंगे। परिचय में भौगोलिक संरचना, भूभौतिकी, अपवाह तंत्र इत्यादि जो भौगोलिक परिचय होते हैं, भौगोलिक विशेषताएं होती है, उन पर ध्यान रखेंगे। फिर उसका महत्व जानेंगे बुंदेलखंड का कि आर्थिक दृष्टिकोण से बुंदेलखंड कितना उपयोगी है, सामाजिक दृष्टिकोण से, पर्यावरणीय दृष्टिकोण से। फिर वहां पर कौन-कौन से संसाधन पाए जाते हैं, संसाधन में खनिज, मृदा, घास के मैदान और जो भी चीजें होंगी वहां पर जलीय संसाधन भी है, यदि है तो कितना है, इन सारी बातों का ध्यान रखेंगे। फिर वहां की जलवायु देखेंगे। जलवायु में मौसम पैटर्न होता है, वर्षा है, वहां की हवाएं हैं, और ये वर्षा पैटर्न या मौसम वहां के भूभौतिकी को कैसे प्रभावित करती हैं, वहां के आम जनजीवन को कैसे प्रभावित करती हैं, और इतना सब कुछ होने के बावजूद यह आपके लिए क्यों महत्वपूर्ण होगा या आप बुंदेलखंड को ही क्यों पढ़ेंगे। यूपीपीसीएस पेपर सिक्स में सबसे पहला टॉपिक आपका बुंदेलखंड ही क्यों होना चाहिए, हम इन सारी बातों पर चर्चा करेंगे। फिर बुंदेलखंड में आपदाएं कैसे आती हैं या कौन-कौन सी आपदाएं मुख्य हैं, सूखा, बाढ़ या और किसी तरीके की पर्यावरणीय आपदाएं। फिर एचडीआर देखेंगे। HDR that means human development report. ये ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है ये 2012 और 2015 ये लेटेस्ट लेटेस्ट रिपोर्ट है और हम इसी पर देखेंगे इस चीज को 2012 और 15 के आधार पर कि बुंदेलखंड रीजन को लेकर ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट क्या कहती है। आपको यह ध्यान होना चाहिए कि ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट नीति आयोग जारी करती है, लेकिन नीति आयोग हर स्टेट के लिए अलग अलग करती है, प्रत्येक स्टेट का अलग अलग होता है। उत्तर प्रदेश के लिए भी अलग जारी किया गया है। बावजूद इसके कि नीति आयोग की ऐसी क्या आवश्यकता आन पड़ी या नीति आयोग को ऐसा क्यों लगा कि हम बुंदेलखंड के लिए एक स्पेशल ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी करें, आखिर वहां उसे कौन से ऐसे आयाम दिखे या उनका दृष्टिकोण बुंदेलखंड को लेकर ऐसा क्या बना कि यह ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट इसे जारी करना आवश्यक समझा। तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, सीरीज में देखते जाएंगे। और फिर अब यदि यहाँ की भौगोलिक संरचना इतनी समृद्ध है, भूभौतिकी अच्छी है, इसका महत्व है, यहाँ पर संसाधन पाए जाते हैं, यहाँ की जलवायु इतनी अच्छी है, यहाँ का फसल पैटर्न अच्छा है, बावजूद इसके यह क्षेत्र इतना पिछड़ापन क्यों है, इस क्षेत्र में इतना पिछड़ापन क्यों है, इस बात की चर्चा करेंगे। और पिछड़ापन के कारण करेंगे कि इसमें कौन कौन से कारण हो सकते हैं पिछड़ापन के। भूखमरी है, गरीबी है, या आर्थिक विषमता है, सामाजिक विषमता है, लैंगिक भेदभाव है, और उसके लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है, इस पिछड़ेपन को दूर करने के लिए सरकार क्या प्रयास कर रही होगी। जो इस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं या जो बुंदेलखंड को जानते हैं, आपको पता होगा बुंदेलखंड में एमपी और यूपी, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों के क्षेत्र आते हैं। हम बेसिकली इसमें ध्यान देंगे उत्तर प्रदेश के जो बुंदेलखंड क्षेत्र है उस पर, और फिर देखेंगे विगत वर्षों में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, कौन कौन से प्रश्न इंपॉर्टेंट है या किस प्रकार के प्रश्न अब तक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पूछा है, और आगामी परीक्षा के लिए वह किस प्रकार के प्रश्न डिजाइन कर सकती है, बना सकती है। इन सारी बातों को हम इसी सीरीज में देखेंगे और यह सीरीज एक क्रमबद्ध श्रृंखला होगी जो उत्तर प्रदेश पेपर सिक्स को कवर करेगी। तो देखते हैं कि इस सीरीज को हम आ, कैसे आपके लिए उपयोगी बना सकते हैं और आपकी एग्जाम के लिए यह कितना इंपॉर्टेंट होगा। इंट्रोडक्शन पेज पर आते हैं। सबसे पहले बुंदेलखंड का इंट्रोडक्शन करते हैं और इंट्रोडक्शन से पहले इंट्रोडक्शन से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि इसमें जो सारे विद्यार्थी जुड़े हुए हैं, हमारा मानना है कि इसमें जितने भी विद्यार्थी हैं कम से कम तीन कैटेगरी के तो विद्यार्थी जरूर होंगे। पहले बिगिनर, दूसरे जो फैमिलियर होते हैं और तीसरे होते हैं ओल्ड गार्ड्स।
अब इस तीनों का क्या रोल है या इस तीनों को मैंने क्यों अलग किया, अब देखते हैं क्यों। क्योंकि बिगिनर्स जो होंगे इनका क्या पॉजिटिव पॉइंट है, क्या निगेटिव पॉइंट है, हमने क्लास को इस तरीके से क्यों डिजाइन किया, इन सारी बातों को देखेंगे तो सबसे पहले जो बच्चे अभी स्टार्ट किए हैं तैयारी, इनकी आयु मैक्सिमम 25 से 27 के रेंज की होती है। ये अभी अभी तुरंत कॉलेज ड्रॉप आउट किए होते हैं। अदरवाइज अब तो स्कूल के भी बच्चे जो टेंथ है, ट्वेल्थ है, इनके बाद ही ये अपना एम तय करना शुरू करते हैं कि अब हमें सिविल सर्विसेज में जाना है। लेकिन इनके पास क्या होता है कि ये ऊर्जा इनके पास पर्याप्त होती है, इनमें कैपेसिटी पर्याप्त है, ये कुछ भी कर जाने को तैयार होते हैं कि आओ हम ये कर ही डालेंगे। इतने एग्रेसिव होते हैं, इनके अंदर इतनी ऊर्जा भरी होती है। और जो फैमिलियर होते हैं, फैमिलियर कहने का अर्थ है कि ये दो चार मेंस दिए होते हैं, पांच दस पीटी का अनुभव होता है, प्रीलिम्स, पांच दस प्रीलिम्स का अनुभव होता है, दो चार मेंस का अनुभव होता है, तो इनके पास एक बेसिक नॉलेज होता है, इनके पास एक बेसिक नॉलेज होता है। लेकिन जो ओल्ड गार्ड्स होते हैं, ओल्ड गार्ड्स कहने का अर्थ है कि इनके पास सत्रह अठारह यूपीपीसीएस के मेंस, बीस बाईस आरओ एआरओ टाइप के मेंस और लगभग कुल मिलाकर 30 से 40 बीपीएससी, यूपीपीसी, यूपीपीएससी, आरएएस, एमपीपीसीएस इस तरीके के मेंस का अनुभव होता है। यानी इनके पास नॉलेज भी है, एक्सपीरियंस भी है, बावजूद इसके ये सभी एक स्तर पर जाकर फेलियर है। फेलियर that means कि उन्होंने उस लक्ष्य को अभी तक प्राप्त नहीं कर पाया जिसके लिए वो डेडिकेटेड थे, जिसको वो प्राप्त करना चाहते थे और जिसके लिए इन्होंने इस फील्ड में अपना कदम रखा था। तो इसको हम लोग ऐसे देखिए कि साइकोलॉजी में नॉलेज को तीन भाग में बांटा गया। एक तो नॉलेज जो कि बेसिक है, दूसरा स्किल और तीसरा अप्रोच, अप्रोच या एप्टीट्यूड। इसका क्या अर्थ है या हमने क्यों इस चीज का जिक्र किया यहां पर? जो बच्चे, मैंने आपको बताया कि जो बिगिनर है, बिगिनर के पास एनर्जी ज्यादा है, ऊर्जा ज्यादा है, कैपेसिटी ज्यादा है, लेकिन उनके पास नॉलेज का अभाव है, वो अभी बेसिक नॉलेज गेन कर रहे हैं। और जो फैमिलियर है उनके पास नॉलेज है, कैपेसिटी भी है, लेकिन एक्सपीरियंस नहीं है उनको, उनके पास स्किल नहीं है। और जो ओल्ड गार्ड्स हैं उनके पास नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, लेकिन वो अपनी स्किल को प्रेजेंट नहीं कर पा रहे हैं कि हमें कैसे प्रेजेंट करना चाहिए ताकि आयोग आपको उचित मार्क्स दे या कम स्किल को आप कम्युनिकेशन स्किल कह सकते हैं उस समय, या प्रेजेंटेशन को आप राइटिंग स्किल कह सकते हैं। तो आपके कम्युनिकेशन स्किल या प्रेजेंटेशन स्किल को ध्यान में रखकर वो कैसे आपको मार्क्स दे या क्यों मार्क्स दे आपको, क्योंकि प्रश्न तो एक ही रहता है सबके लिए। यदि बुंदेलखंड के खनिज संसाधन, यदि प्रश्न यह पूछ लिया जाए कि बुंदेलखंड में खनिज संसाधन पर्याप्त मात्रा में होने के बावजूद वह आर्थिक रूप से पिछड़ापन क्यों है वहां, इसका आंसर अमूमन सभी बच्चे एक जैसे देंगे, लेकिन वह आपको मार्क्स अधिक क्यों दे सबकी अपेक्षा, यदि उसका एक पैमाना है कि हमने इस तरीके के आंसर को 5 से 7 नंबर दिए हैं, 6 से 8 नंबर दिए हैं, 6 से 10 नंबर दिए हैं, तो आपको वो 12 नंबर या आपको जो है वो 10 नंबर, अमूमन को 6, आपको 7, आपको 8, आपको 10 क्यों दे? तो आपका ये प्रेजेंटेशन स्किल जो है ये बताएगा कि आपका मार्क्स क्यों अधिक होगा। तो हम इसी चीज की चर्चा कर रहे हैं कि आप नॉलेज को जब तक आप नॉलेज को जब तक स्किल में डेवलप नहीं करेंगे, और यह स्किल ऐसा होना चाहिए कि वह आपके अप्रोच, अप्रोच that means क्या है, आपका दृष्टिकोण, आपका दृष्टिकोण क्या है, आपका नजरिया क्या है, आपका अंदाज क्या है, आप कहना क्या चाहते हैं और वह कितना तर्कसंगत है। इस चीज को जब तक आप अपने कॉपी में, अपने आंसर में जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे, तब तक कैसे यह डिसाइड हो पाएगा कि वह आप अन्य से बेटर है। एक एग्जांपल देखते हैं। आपको पता है कि बुंदेल, ये उत्तर प्रदेश का जो एरिया है, उत्तर प्रदेश का जो एरिया है, एक अमूमन एग्जांपल लेते हैं। ये जो देवरिया, या ऐसे आप इसको समझिए, ये जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, सॉरी ये पूर्वी उत्तर प्रदेश और ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश। पूर्वी उत्तर प्रदेश में वर्षा अधिक होती है, अमूमन ये फैक्ट बता रहा हूं मैं, पूर्वी उत्तर प्रदेश में वर्षा अधिक होती है, यह पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आते आते कम जाती है। और जब यही वर्षा वापस लौटती है तो बुंदेलखंड के एरिया में आते आते निम्न वर्षा क्षेत्र बनाती है, तो यहां फसल उत्पादकता कम होगी, यहां लोगों की जो आजीविका होगी, यहां जो वन होंगे वो उतने सघन नहीं होंगे, या इनका जो अंतर होगा आप पूर्वी उत्तर प्रदेश पश्चिमी उत्तर प्रदेश इसकी अपेक्षा कम होगा। तो ये जो स्किल है या ये जो नॉलेज है, बेसिक फैक्ट तो आप किताब में पढ़कर ले आएंगे, आपको किताब वह चीजें, वो सारी चीजें दे देंगी, आपको फैक्ट जानना चाहिए। और मैं बार बार कह रहा हूं कि यह मेंस की मेंस ओरिएंटेड क्लास है, मेंस ओरिएंटेड क्लास में फैक्ट उतना ही महत्व है जितनी आपको जानकारी चाहिए। आप यदि फैक्ट ही फैक्ट देंगे तो फिर तो फैक्ट के लिए उसने पीटी रखा ही है। प्रीलिम्स में आप फैक्ट रट कर समझ कर जैसे भी आए फैक्ट को क्रॉस कर लिया, वो स्टेज आपने क्रॉस कर लिया। अब है क्या कि आप अपने अधिक जानकारी को कम से कम शब्दों में कैसे प्रेजेंट कर सकें। क्योंकि आपको ध्यान होगा कि यूपीपीसीएस जो प्रश्न बनाती है उसमें लिखा होता है 125 मार्क्स, 125, 200, सॉरी 125 शब्द, 125 शब्द, 200 शब्द। तो इस चीज को जब वो डिनोट कर देती है कि हमें 125 शब्दों में ही आंसर चाहिए, 200 शब्दों में ही आंसर चाहिए, तो फिर आप बेवजह की बात यदि लिखेंगे तो यह आपका उत्तर परिपूर्ण नहीं हो पाएगा, या आप जो बात कहना चाह रहे हैं वो कह नहीं पाएंगे, या तो आपकी बातें रह जाएगी या एग्जामिनर समझ नहीं सकेगा इस चीज को। जहां भी नॉलेज का लैक होगा या कम्युनिकेशन लैक होगा तो एग्जामिनर क्या करेगा, मार्क्स काट लेगा आपका। तो इन सारी चीजों को ध्यान में रख करके हम आगे बढ़ेंगे और इसीलिए हमने ये चीजें समझाई कि आपका जो ये स्तर होगा और हम जो तैयारी करेंगे वो इस आधार पर करेंगे कि जो बच्चे बिगिनर हैं वो बॉटम टू टॉप, और जो बच्चे पुराने हैं, जो ओल्ड गार्ड्स टाइप के हैं, और ओल्ड गार्ड्स टाइप कहने का अर्थ है वैसे बच्चे जो पाँच दस सात आठ साल से तैयारी कर रहे हैं, हॉस्टल के बंद कमरे में पाए जा रहे हैं, शाम में चाय के नुक्कड़ पे मिलेंगे आपको अपना अनुभव बताते हुए, और फिर वो क्या करेंगे कि जब एग्जाम समय आएगा फिर मार्केट जाकर कोई मैगजीन उठाएंगे, कोई पतली सी किताब उठाएंगे और उस आधार पर वो कोशिश करते हैं क्या कि हम मेंस का आंसर लिख सकें या मेंस का पैटर्न फॉलो कर सकें। क्योंकि उन्होंने जब तैयारी की थी वो आज से सात साल पुराना पैटर्न था और आज का पैटर्न वो अलग है। तो इस नए और पुराने पैटर्न को लेकर के कैसे आप अपना सामंजस्य स्थापित कर सकेंगे, अपने ज्ञान कौशल को बढ़ा सकेंगे, इन सारी बातों पर चर्चा होगी और आपको इस योग्य बनाया जाएगा कि आप यूपीपीसीएस मेंस क्वालिफाई कर सकें। अब जब हम यह जाने, इतनी तो ये इंट्रोडक्शन एक टाइप का था क्या कि आपको पढ़ना क्यों है, कैसे पढ़ना है, और जो भी जिस कैटेगरी में आते हैं, जो चूंकि ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर हर तरीके के दर्शक होते हैं, हर तरीके के स्टूडेंट हमसे जुड़े हैं, तो यहाँ पर बिगिनर भी होंगे, यहाँ पे फैमिलियर भी होंगे, यहाँ पे ओल्ड गार्ड्स टाइप के स्टूडेंट भी होंगे, जो पुराने अनुभवी छात्र भी होंगे। तो यह सबके लिए एक कॉमन प्लेटफॉर्म है और कॉमन प्लेटफॉर्म पर हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि आप बॉटम टू टॉप तैयारी करें या टॉप टू बॉटम करें। एक कॉमन एक कॉमन पैटर्न होना चाहिए जहां से दोनों इक्वल हों। तभी तो आप जब आप प्रीलिम्स में बैठते हैं तभी तो आप जो कॉमर्स से पीजी पीजी किए हों या जो हिस्ट्री से एमए किए हों या फिर जो पॉलिटिकल साइंस से ग्रेजुएशन किए हों या जिन्होंने बीटेक की डिग्री ली है या जिन्होंने एमबीबीएस की डिग्री ली है, सबको तो आयोग बराबर ही करता है।
तो इसी बराबरी के दृष्टिकोण से, इसी समानता के दृष्टिकोण से हम लोग आगे बढ़ेंगे, सबको समान अवसर मिले और कोई पीछे ना छूटे। मोदी जी के इस उद्देश्य को, सतत विकास लक्ष्य के इस उद्देश्य को हम अपने इस क्लास में कैसे समाहित करेंगे और आपके लिए कितना लाभदायक होगा, आइए देखते हैं। बुंदेलखंड को हम लोग क्यों महत्वपूर्ण माना गया, इसके दो दृष्टिकोण हो सकते हैं। दो दृष्टिकोण कहने का अर्थ क्या है? एक तो ऐतिहासिक दृष्टिकोण, दूसरा भौगोलिक दृष्टिकोण। ऐतिहासिक दृष्टिकोण मेनली हम लोग पेपर फाइव में पढ़ते हैं, पेपर फाइव में, और भौगोलिक दृष्टिकोण पेपर सिक्स में पढ़ेंगे हम लोग। पेपर सिक्स में भौगोलिक दृष्टिकोण के अलावा आपका आर्थिक दृष्टिकोण भी है, साइंस टेक के पोर्शन भी हैं, पर्यावरण के पोर्शन भी हैं, रक्षा के पोर्शन भी हैं। तो इन सारी चीजों को हम पेपर सिक्स में कवर करेंगे। हम इस पर ज्यादा वक्त नहीं देंगे, क्योंकि हमें क्या है कि ऐतिहासिक दृष्टिकोण पेपर फाइव के समय जब पेपर फाइव की पढ़ाई होगी या जब पेपर फाइव को लेकर हम लोग आएंगे तब वहां पर ये चर्चा करेंगे। भौगोलिक दृष्टिकोण में अमूमन मैंने आपको यह केवल परिचय दिया कि भौगोलिक दृष्टिकोण को लेकर हम उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र को कितना इंपॉर्टेंट दें और क्यों इंपॉर्टेंट दें, इस पर चर्चा करेंगे इस पूरे सीरीज में। अब देखते हैं बुंदेलखंड का महत्व। बुंदेलखंड का महत्व क्यों लिया गया है, सामाजिक दृष्टिकोण से इसका क्या महत्व होगा, आर्थिक दृष्टिकोण से इसका क्या महत्व है, पर्यावरणीय दृष्टिकोण से क्या महत्व है और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से इसका क्या महत्व है। सांस्कृतिक that means यहां पर पेपर फाइव आप ना लें, इसको आप पर्यटन समझ सकते हैं, क्योंकि पर्यटन भी उद्योग का एक भाग है और यह पेपर सिक्स में कवर होता है। सामाजिक दृष्टिकोण कहने का अर्थ है वहां की डेमोग्राफी, वहां की जनसंख्या, वहां के लोग, वहां की जनजातियां, उनका रहन सहन, उनका पोषण स्तर, उनमें फैलने वाली बीमारियां, स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर, इस तरीके की चीजें। आर्थिक में हम लोग देखेंगे कि वहां का उद्योग पैटर्न कैसा है, वहां निवेश के, कैसे हो सकते हैं या निवेश के संभावित लाभ क्या है, निवेश और यदि निवेश नहीं हो पा रहा है तो उसके रीजन क्या है, निवेशक को क्या चाहिए, सरकार निवेश करना चाहती है बावजूद निवेश नहीं कर पा रही है। तो इन सारे जो आयाम हैं, इन सारे आयामों के पीछे का कारण क्या हो सकता है, इसकी चर्चा होगी। पर्यावरणीय दृष्टिकोण में हम यह देखेंगे, आप अमूमन देखिए कि उत्तर प्रदेश में यह जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है, चूंकि हम बार-बार आपको यह इंगित कर रहे हैं कि हम उत्तर प्रदेश के केवल एक जोन को लेकर चल रहे हैं, एक स्पेशल सेक्टर को लेकर चल रहे हैं, बुंदेलखंड को।
और इसलिए इस कक्षा में जो भी हमारी बातें होंगी यह अमूमन बुंदेलखंड के बारे में ही होगी। और बुंदेलखंड का जो पर्यावरणीय दृष्टिकोण है यह इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर एक तो वर्षा कम होती है, वर्षा कम होगी तो वन वन कम होंगे, वन और वृक्ष कम होंगे तो वन्य जीव कम होंगे। आप झांसी और एक ललितपुर, इसके अलावा आप देखेंगे झांसी और ललितपुर के अलावा यहाँ कोई वन्यजीव अभ्यारण्य क्षेत्र नहीं है, चाहे वो माता टीला हो वन्य जीव अभ्यारण्य हो या झांसी का वन्य जीव अभ्यारण्य है। इसके अलावा राजाबाग वन्य जीव अभ्यारण्य भी ललितपुर में है। तो इसके अलावा यहाँ कोई वैसे पर्यावरणीय संसाधन नहीं है या वन्यजीव अभ्यारण्य नहीं है जहाँ वन्य जीव निवास कर सकें या उसका या फिर वृक्ष वृक्षावरण उतना अधिक हो जिससे कि वन संसाधन हमें मिल सके, वन संसाधन से हमें लकड़ी मिल सकती है, या फिर उससे वन उत्पाद जो कागज हस्तशिल्प वगैरह होता है, एक जलौन वगैरह को छोड़ दिया जाए तो जलौन में हस्तशिल्प कागज बहुत अधिक होता है, लेकिन यदि उसे छोड़ दिया जाए तो फिर यहाँ पर्यावरणीय दृष्टिकोण से बुंदेलखंड बहुत कमजोर पड़ जाता है। सांस्कृतिक दृष्टिकोण से यह समृद्ध है, यहाँ पर गढ़ हैं, पुराने किले हैं, इसको पर्यटन स्थल में विकसित किया जा सकता है। और पर्यटन स्थल में जब विकसित होगा तो यहाँ पर क्या होगा कि पर्यटन स्थल को विकसित करने के लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, या तो वो सरकार खुद निवेश कर रही है अथवा उसे प्राइवेट कंपनी को दे रही है, तो वो प्राइवेटाइजेशन हो रहा है। तो जब प्राइवेटाइजेशन होगा तो बड़ी बड़ी कंपनियां हमारे यहाँ आएंगी, दैट मीन्स बुंदेलखंड में आएंगी, वो उसके जो पुराने धरोहर हैं, जो सांस्कृतिक धरोहर हैं, उसको वो अडॉप्ट करेंगी। अडॉप्ट करने के बाद उसका विकास करेंगी। विकास करने का अर्थ है क्या, उसमें वो पैसा इन्वेस्ट करेंगी। पैसा इन्वेस्ट करेंगी तो और उस पर काम होगा, जब काम होगा तो वहां रोजगार मिलेगा लोगों को। जब रोजगार मिलेगा तो वहां के जो स्थानीय लोग हैं उनकी आय बढ़ेगी, और जब आय बढ़ेगी तो वो पुनः मार्केट में निवेश करेंगे, और जब पुनः मार्केट में निवेश करेंगे तो वह निवेश या वह जो मुद्रा का प्रवाह बनेगा या मुद्रा का जो चक्रीय प्रवाह बनेगा, ये क्या करेगा कि इस क्षेत्र को डेवलप करेगा। तो कहीं ना कहीं ये जो सारा प्रक्रम है, मैं आपको प्रीलिम्स के दृष्टिकोण से कम, मेंस के दृष्टिकोण से ज्यादा आपके साथ जुड़ रहा हूं और मेंस के दृष्टिकोण से ज्यादा बात करने की कोशिश करता हूं, क्योंकि प्रीलिम्स में एक फैक्ट होता है। प्रीलिम्स में आपको अमूमन फैक्ट चाहिए कि इसका बजट कितना था, उत्तर प्रदेश का बजट कितना था, या ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में एक एग्जांपल यदि है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तर प्रदेश का सातवां स्थान है, लेकिन अब आप ये बताइए कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सातवां स्थान है, ये मेंस के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मेंस के लिए इंपॉर्टेंट होगा कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का महत्व क्या है, उसकी विशेषता क्या है, उसकी कमियां क्या है।
तो आप मेंस के दृष्टिकोण से जब आप देखेंगे तब आपको बुंदेलखंड अपने आप में एक व्यापक क्षेत्र मिलेगा, एक व्यापक सब्जेक्ट मिलेगा और इसलिए इसका महत्व भी उतना ही अधिक हो जाता है। अगला हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं बुंदेलखंड की भौतिक संरचना से। कि बुंदेलखंड की संरचना क्या है और बुंदेलखंड क्यों इतना भौगोलिक रूप से महत्वपूर्ण है। आपको यदि उत्तर प्रदेश का नक्शा ध्यान में होगा तो उत्तर प्रदेश का नक्शा, एक मिनट देख रहा हूं, हाँ, ये जो उत्तर प्रदेश का नक्शा है, एक मिनट, एक मिनट, उत्तर प्रदेश, हम्म, हाँ, ये जो उत्तर प्रदेश का नक्शा है, आप यह देखिए कि ये जो क्षेत्र है, यह क्षेत्र हिमालय के आसपास का क्षेत्र है, ठीक। यहां वर्षा इधर से आकर टकराती है हिमालय रीजन से, यहां वर्षा अधिक होती है, यहां अमूमन कम होती है। इसकी अपेक्षा जब इस रेंज में हम आते हैं तो यह वर्षा जब लौटती है इधर, तो यह भी यहां आते आते निम्न वो वर्षा क्षेत्र बनाती है। उसके बाद ये तो हुआ क्या कि एक तरीके का आपको मैंने यह दिया कि यहां पर हिमालय है। अब जब आप हिमालय की बात करेंगे या आप किसी पहाड़ पर्वत की बात करते हैं तो आपको ध्यान आता है कि इसकी भौतिक संरचना या भू आकृति क्या हो सकती है। क्योंकि किसी भी पहाड़ पर्वत का निर्माण, किसी भी भू आकृति का निर्माण बिना भौगोलिक संरचना के संभव नहीं है। तो भौगोलिक संरचना में हम जब यह देखते हैं कि यह जो हिमालय का क्षेत्र है उत्तर प्रदेश का, ये चूंकि विंध्यन रेंज का है, तो जो यूपी का ऊपर का पोर्शन होगा, जो मैंने आपको भी पिछले स्लाइड में दिखाया कि जब हिमालय का जो रीजन है या इस तरीके के जो भूभौतिकी क्षेत्र हैं जहां पहाड़ पर्वत हैं, उस तरीके के अमूमन दृष्टिकोण से एक चीज तो समझ में आती है कि वहां की जो संरचना है वो पहाड़ी है, मतलब पहाड़ी क्षेत्र हिमालय के बहुत नजदीक है, तो उसकी जो भूभौतिकी होगी या किसी न किसी आर्कियन नीश हो या फिर प्री कैम्ब्रियन नीश हो, या हिमालय, इस तरीके की हम लोग संरचना अमूमन वर्ड सुनते हैं। मैं आपको प्रॉपर एक चीज बता रहा हूं कि आपको कौन-कौन से वर्ड ध्यान में रखने चाहिए या किस प्रकार के शब्द आपको एग्जाम में मिल सकते हैं या आप उसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं। तो इसकी जब संरचना हम देखेंगे तो बुंदेलखंड की जो संरचना है यह आर्कियन नीस से बनी हुई है। आर्कियन नीस, आर्कियन नीस कहने का अर्थ है कि जब भी इस तरीके का एक, जब आप इंडियन ज्योग्राफी पढ़ते होंगे, इंडियन ज्योग्राफी में या वर्ल्ड ज्योग्राफी में जब प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी होती है तो उसमें इस तरीके के वर्ड मिलते हैं। तो मैं वहां नहीं ले जाऊंगा अभी आपको, अभी आपको केवल यह बता रहा हूं कि बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है वह आर्कियन नीश का बना हुआ है। और आर्कियन नीश की महत्ता क्या होती है कि आर्कियन नीश में ऐसे ऐसे खनिज पाए जाते हैं, ऐसे ऐसे संसाधन पाए जाते हैं जिसकी समृद्ध बहुलता होती है या जिस जो समृद्ध रूप से पाया जाता है। इसमें क्या मिलेगा आपको? यहां तांबा मिल सकता है, यहां जिप्सम मिल सकता है, यहां सोना मिल सकता है, ठीक है। तो इस तरीके का जो खनिज उद्योग, खनिज होगा, यह क्या करेगा? उद्योग को बढ़ावा देगा। या यहां दो, एक तरीका और हो सकता है कि यहां अवैध खनन हो सकता है। तो इसके परिणाम दोनों तरीके के हो सकते हैं, सकारात्मक भी हो सकते हैं और नकारात्मक भी हो सकते हैं। और दूसरी चीज ये है कि यह तो इधर का एरिया है, लेकिन ये दक्षिण पश्चिम में ये बिजनौर से घिरा हुआ है। बिजनौर या महाकौशल का जो क्षेत्र है, आप यह देख रहे होंगे ये जो एरिया है बुंदेलखंड का एरिया, ये एमपी का एरिया है। एक मिनट मैं इसको बता रहा हूं आपको। ये जो बुंदेलखंड का एरिया है, आप इसे देखिए, इसकी संरचना आपको ग्रेनाइट नीश की बता रही है, ये संरचना ग्रेनाइट नीश का है। उसके बाद ये बिजावर समूह है, ये जो छोटे छोटे क्षेत्र हैं ये बिजावर समूह है, रीवा समूह, तलछटी चट्टान। मेरा दृष्टिकोण केवल ये है कि जो यह क्षेत्र है जिसको हमने इतना इंपॉर्टेंट माना है, यह क्यों है, या आर्कियन नीस यदि डिनो, डिनोट किया गया है तो आर्कियन नीस का महत्व क्या हो सकता है, यहाँ पर कौन कौन से खनिज पाए जा सकते हैं, यहाँ की जो नदियां प्रवाहित हो रही हैं, गंगा है, यमुना है, केन है, बेतवा है, धसान है, इस टाइप की जो नदियां हैं, यह नदियां इस क्षेत्र को किस प्रकार प्रभावित कर सकती है। और भूभौतिकी संरचना आपको मृदा, जलवायु, खनिज, वन कई तरीके से प्रभावित करती है और यही अमूमन इसके संसाधन भी होते हैं और इसी का नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव भी होता है, जिसको लेकर कि ये प्रश्न बनते हैं। अब चूंकि यह क्षेत्र शिवालिक तलहटी का क्षेत्र है, यहाँ पर वर्षाएं वर्षा होती है, यहाँ पर दलदली मैदान पाए जाते हैं। दलदली मैदान यदि पाए जाएंगे तो वहां मच्छर होगा, मच्छर होगा तो वहां बीमारियां होंगी, बीमारियां होंगी तो वहां निम्न स्वास्थ्य होगा, निम्न स्वास्थ्य होगा तो श्रम बल कमजोर होगा, मानव संसाधन कमजोर होगा, मानव संसाधन कमजोर होगा तो लोग धीरे धीरे वहां से पलायन करना चाहेंगे, वहां रहना नहीं चाहेंगे। तो समृद्ध संसाधन होने के बावजूद भी वह क्षेत्र समृद्धि से अछूता रह जाता है। तो इस तरीके के कारण हो सकते हैं और इस तरीके के कारण को हम इस चीज पर फोकस करेंगे। फिर मैं इसी चीज की बात कर रहा था कि जब आप यह देखते हैं इस कि यह शिवालिक का तल, तलहटी बेल्ट है और ये गंगा का मैदान है और यहाँ पर विंध्य क्षेत्र या बलुई प्लेट है। ये जो मैंने आर्कियन नीश की बात की थी, अब जब आप इस क्षेत्र में आएंगे यहां पर, तो ये गोंडवाना लैंड का भाग है, ठीक। अब एक चीज देखिए कि पूरा जो विंध्य क्षेत्र है वहां मैंने आर्कियन नीश चट्टान की बात की और ये बलुई प्लेट है। ये इसकी भौतिक संरचना जो इसे यह बताती है कि यह अन्य से अलग है, यहां पर खनिज संसाधन कम होंगे। किसकी अपेक्षा? इन क्षेत्रों की अपेक्षा यहां पर कम पाए जाएंगे। मैं आपको अगली स्लाइड में दिखाऊंगा कि यहां पर कौन-कौन से खनिज पाए जाते हैं और उसका क्या उपयोग है। लेकिन अमूमन वह अन्य उत्तर प्रदेश यानी पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पूर्वी उत्तर प्रदेश की अपेक्षा कम है। यहां सिंचाई भी कम होगी, क्योंकि जब बलुई प्लेट है तो बलुई प्लेट का काम क्या होता है, वो पानी को एब्जॉर्ब करेगा। यहां भूजल क्षमता कम होगी और जब भूजल क्षमता ही कम होगी तो वहां पेयजल का भी अभाव होगा, जल संसाधन अभावग्रस्त रहेगा। तो लोग क्या करेंगे, यहां पर ताल तालाब बनाना शुरू करेंगे। तो यहां तालाब अधिक हो सकता है, लेकिन यहां पर सिंचाई क्षमता या जल स्रोत क्षमता जितनी इधर होगी उतनी पश्चिमी में नहीं होगी, और जितनी यहां होगी यहां बिल्कुल निम्न होगी।
यहां वर्षा अधिक है तो लोगों के पास जल संचय का साधन कम होता है, क्यों करेंगे? उनकी आवश्यकता वर्षा से पूरित हो जाती है या पूर्ण हो जाती है तो यहां पर कम पाया जाएगा। लेकिन जब यही चीजें वर्षा पैटर्न यहां आएंगी, वर्षा पैटर्न इस चीज को प्रभावित करेगी, तो यहां कम वर्षा होगी, और जब कम वर्षा होगी तब क्या करेंगे लोग, यहां पर कुआं बनाएंगे, ट्यूबवेल बनाएंगे, तो यहां ट्यूबवेल अधिक पाया जाएगा, नल पंप अधिक होगा। लेकिन यहां पर चूंकि उसकी भी क्षमता नहीं है तो लोग क्या करेंगे, ताल तालाब बनाना शुरू करेंगे। और ये जो विंध्य क्षेत्र है, यहां पर विंध्य क्षेत्र में, विंध्य क्षेत्र में तालाब अधिक पाए जाएंगे, ताल अधिक पाए जाएंगे। तो देखिए, एक भौतिक विभाजन के कई परिणाम हो सकते हैं, कई स्वरूप हो सकते हैं। हमारा कहना यही है कि मेंस में प्रश्न इस तरीके से बनेगा भाई मेरे कि, कि उत्तर प्रदेश का भौतिक विभाजन या शिव, शिवालिक तलहटी और तराई बेल्ट की अपेक्षा या तराई बेल्ट में ही अधिक बीमारियां क्यों पाई जाती है या वहां का मानव संसाधन कमजोर क्यों है। यह प्रश्न ऐसे भी बन सकता है कि पर्याप्त वर्षा होने के बावजूद या सघन वन होने के बावजूद या जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है वह पश्चिमी उत्तर प्रदेश की अपेक्षा उतना समृद्ध क्यों नहीं है। प्रश्न ऐसे बनेगा। तो आपके पास ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि इसकी विशेषता क्या है। अब आप देखिए, यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात मैं बताता हूं कि पहले जो यूपीपीसीएस की परीक्षाएं होती थी तो यूपीपीसीएस की परीक्षा में होता था पेपर वन, हाँ, पहले तो हिंदी, फिर ऐसे paper one, paper two, paper three, paper four, और दो पेपर होते थे ऑप्शनल के, ठीक, दो पेपर। ये सब तो कॉमन है, लोग यहां अमूमन मार्क्स कर लेते थे। ऑप्शनल जो होता था, एक ट्रेंड होता था इसका कि इसने जिसका ज्योग्राफी है, जिसका इकोनॉमिक्स है, जिसका हिस्ट्री, एक पैटर्न होता था कि इससे इतने बीस प्रश्न होंगे और इसका पैटर्न ये होगा, हम लोग इस पर रटकर जाएंगे, एक फॉर्मेट बना बनाया मिलेगा मार्केट में, हम उस पर पढ़ेंगे, उसको देखेंगे, उनसे लिखने की कोशिश करेंगे और हमारा ये काम हो जाएगा। लेकिन जब पेपर सिक्स लाया गया तो पेपर सिक्स लाने का ही अर्थ यही था ना कि आपको एक विषय विशेषज्ञ नहीं बनाना है। आप हिस्ट्री के बहुत अच्छे जानकार हैं, हिस्ट्री की के जानकारी का स्टूडेंट या हिस्ट्री की बेहतर जानकारी वाला एसडीएम, आप बताएं कि यदि बिजनौर में दंगा हो जाए या जालौन में दंगा हो जाए या मेरठ में दंगा हो जाए, तो हिस्ट्री का बहुत अच्छा जानकार, पॉलिटिकल साइंस का बहुत अच्छा जानकार, इकोनॉमिक्स का बहुत अच्छा जानकार वहां पर कौन सी थ्योरी लगाएगा या वहां पर कौन सा वो आर्टिकल यूज करना शुरू करेगा पहले। क्योंकि जो व्यवहारिक जानकारी है, जब तक आपको उस क्षेत्र की पूरी जानकारी नहीं होगी कि वहां की आजीविका कैसे, वहां के लोग कैसे हैं, वहां कौन-कौन सी जातियां रहती हैं, वहां के लोगों का आजीवन, वहां के लोगों का रहन सहन कैसा है, वहां किस जाति के लोग अधिक हैं, कौन सी जाति शोषित है, जब इस तार या कौन सा क्षेत्र डेवलप है, वहां के जो घटनाएं घटती हैं या दंगाएं होती हैं उसका कारण क्या है, जब तक आप इस चीज को एक अप्रोच से नहीं देखेंगे, इसलिए मैंने दृष्टिकोण की बात की थी। जब आप उस दृष्टिकोण से नहीं देखेंगे, एसडीएम के दृष्टिकोण से नहीं देखेंगे, डीएम के दृष्टिकोण से नहीं देखेंगे, तब तक आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो संभवतः आयोग को ऐसा लगा होगा कि अब ऐसा कुछ किया जाए ताकि हमारे पास right man to right post, कि सही पोस्ट पर सही लोग आ सकें। इसलिए उसने धीरे धीरे, और अमूमन आप देखेंगे लगभग हर स्टेट ने अब ये ऑप्शनल का सब्जेक्ट हटा दिया है। तो उत्तर प्रदेश भी इसी पैटर्न पर आई और उत्तर प्रदेश को भी अपना डेवलपमेंट चाहिए, तो इसलिए इसने ऐसा किया होगा। खैर जो भी रहे, उसने एक पैटर्न बनाया और ऑप्शनल को हटा दिया। अब देखिए इसका फायदा क्या था, इसका नुकसान क्या था। ऑप्शनल जब था तो अमूमन बच्चे 270 से लेकर 310 के बीच मार्किंग ले आया करते थे, एक पैटर्न पे पढ़कर एक तरीके से। लेकिन जैसे ही ऑप्शनल हटा, अब देखिए कि ऑप्शनल में पहले 70% मार्क्स आ जाते थे, 70 से 75। अब इसी 70-75 मार्क्स लाने के लिए आपको एक पेपर पढ़ना होता था। ज्योग्राफी है उसके डायमेंशन चल रहे हैं बहुत सारे जो भी हैं, इकोनॉमिक्स है उसके एक डायमेंशन है। लेकिन अब इसी 70-75 को 70-75 मार्क्स लाने के लिए या 70-75% लाने के लिए आपको पूरी इस पूरे स्टेट को जानना होगा, उस स्टेट के भौगोलिक आयाम जानने होंगे, उस स्टेट के आर्थिक दृष्टिकोण जानने होंगे, उस स्टेट की आर्थिक संभावनाएं जाननी होंगी, उसका आर्थिक पक्ष देखना होगा, उसका सामाजिक पक्ष देखना होगा, उसका सांस्कृतिक पक्ष देखना होगा। अब इस सारे सब्जेक्ट को अब देखिए कि पहले प्रश्न बनता था, आप जीएस वन में देखिए, जीएस वन का जो पे, पेपर था इसमें ज्योग्राफी से जो प्रश्न बनते थे, अमूमन कितने प्रश्न बनते थे? ज्योग्राफी को भी दो पार्ट में था, Indian geography and world और यूपी चूंकि इंडियन ज्योग्राफी से आएगा तो इसमें अमूमन कितने प्रश्न बनते थे? पांच छह प्रश्न होते, और उसमें यूपी के कितने प्रश्न होंगे? एक प्रश्न, दो प्रश्न, इससे ज्यादा तो नहीं होगा, क्योंकि इसको पूरी इंडियन ज्योग्राफी कवर करनी है और इस इंडियन ज्योग्राफी को कवर करने के लिए पांच छह प्रश्न बनाया। पांच छह प्रश्न चूंकि आपके स्टेट की परीक्षा है तो आपके स्टेट के बारे में भी आपको जानना चाहिए, तो इसने एक दो प्रश्न बनाए। बावजूद जब पेपर सिक्स आया तो अब सोचिए कि आपके एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको कि एक श्याम नाम का स्टूडेंट, उसे पूछ लिया जाए कि आप अपने बारे में बताओ, वह अमूमन अपनी हिस्ट्री पूरे अच्छे से जानता है, वो बता सकता है कि यह क्या है। लेकिन जब उससे उसी सब्जेक्ट पर उसी अपना ही परिचय कह दिया जाए कि 600 शब्दों में लिखो, तब क्या करेगा? फिर उसके डायमेंशन खुलने शुरू होंगे, या तो वह डायमेंशन खोलना शुरू करेगा या फिर 100-150 शब्द आते आते वो शांत हो जाएगा। अब बताओ भाई साहब कि जब आप अपना परिचय खुद नहीं लिख सकते हो बिना तैयारी के, बिना उस पर विचार किए, बिना सोचे, तो आप यह कैसे इतना आसान समझ लेते हो कि यह जो उत्तर प्रदेश का पेपर फाइव है, उत्तर प्रदेश का पेपर सिक्स है, इसे आप बिना किसी मार्गदर्शन के पांच से छह दिन में या डेढ़ से दो महीने में कवर कर जाओगे? आखिर आयोग ने आपके लिए इसको डिसाइड किया, उसका एक पर्पस है कि आप इसे उस दृष्टिकोण से जानें जिस दृष्टिकोण से आयोग आपको बताना चाह रही है। तो ठीक है भाई मेरे, ये क्लियर हुआ कि इसको कैसे क्यों पढ़ना इंपॉर्टेंट है उत्तर प्रदेश को, और उत्तर प्रदेश के विभिन्न आयामों को क्यों देखना जरूरी है, और पेपर फाइव सिक्स को ही क्यों लाया गया, और पेपर फाइव सिक्स में यूपी के इन सारे क्षेत्रों को क्यों समाहित किया गया। यह दृष्टिकोण भी क्लियर है और बुंदेलखंड के बारे में बेसिक जानकारी भी आपको मिल पा रही है। जब इसके डिटेल्स जानकारी आपको चाहिए होगी या डिटेल्स जानकारी के लिए हम एक सीरीज लेकर चलेंगे। आप हमें कमेंट करके बताना कि आपको यह सीरीज, आपको यह जो सीरीज है या जो बताने का तरीका है इसको कैसे कंटिन्यू किया जाए। आप कंटिन्यू देखना चाहेंगे तो हम पेपर फाइव सिक्स का एक पूरी सीरीज इस पर लेकर आएंगे कि पूरी पेपर फाइव सिक्स को इस पर कवर किया जाए। क्योंकि जैसे मैंने अभी बुंदेलखंड का एक ओवरव्यू दे रहा हूं मैं आपको कि बुंदेलखंड इंपॉर्टेंट है, इसके लिए सरकार क्या इनिशिएटिव करेगी या निवेश क्यों होगा, और यह paper five six sorry paper six के लिए कितना इंपॉर्टेंट होगा, पेपर फाइव के लिए कितना इंपॉर्टेंट होगा। जब इस तरीके की चीजें आपके मन में कौंधेगी, आपके मन में ये चीजें चलेंगी, तो अमूमन यह आपको प्रेरित करेगी कि आपको कैसे कैसे अपनी रणनीति चाहिए, आपकी तैयारी क्या होनी चाहिए। ठीक है, अब आते हैं भौतिक विभाजन के अगले। जब हमने आपको इससे पहले बताया क्या कि वहां वर्षा है या उसका भौतिक विभाजन इस तरीके का है कि वो ग्रेनाइट निश, आर्कियन निश का बना हुआ है, बिजनौर वाले क्षेत्र से घिरा हुआ है, वो महाकौशल क्षेत्र से घिरा हुआ है, वहाँ पर कुछ खनिज पाए जाते हैं, जिप्सम है, तांबा है, इस तरीके की चीज़ें बताई। अब जब भौतिक विभाजन की बात करेंगे तो भौतिक विभाजन में आप यह देखिए कि जो मैंने मैप पर दिखाया हुआ ये पूर्वांचल का क्षेत्र, बघेलखंड का क्षेत्र, अवध क्षेत्र, बुंदेलखंड, रोहिलखंड, गंगा यमुना दोआब, तराई मिट्टी, भावर मिट्टी, और ये अलग से है बुंदेलखंड का क्षेत्र। ठीक है, इस बुंदेलखंड के क्षेत्र, इस मैप को देख करके आपको क्या समझ आ रहा होगा या आप क्या समझने की कोशिश कर रहे होंगे? दिमाग लगाओ भाई। यह मैप केवल देखने के लिए तो नहीं, आप इस मैप का उपयोग एग्जाम में भी कर सकते हैं। परीक्षा तो देंगे ही ना आप, तो परीक्षा में तो आप उपयोग कर ही सकते हैं। तो इस मैप को देखकर आपको क्या लगता है कि यह मैदान, यह मैदान, यह एरिया बुंदेलखंड का एरिया, ये भावर मिट्टी, ये तराई मिट्टी, ये क्या है? किस चिड़िया का नाम है भावर मिट्टी, तराई मिट्टी? यह जो मृदा निर्माण की प्रक्रिया है, आप जब ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो ज्योग्राफी में आपने मृदा निर्माण की प्रक्रिया पढ़ी होगी, तो उसमें आपने यह पढ़ा होगा कि मृदा का निर्माण कैसे होता है, चट्टानों के टूटने से होता है या वर्षा के अपवहन, वर्षा के द्वारा जब नदियां जल प्रवाहित करती है तो उसके द्वारा होता है। एक छोटा सा आप ओवरव्यू ऐसे लें या ऐसा एग्जांपल लें कि जब वर्षा बहुत तेज होती है तो यह पहाड़ी क्षेत्र है, हिमालय से सटा हुआ क्षेत्र है, यहाँ जब वर्षा होगी तो यहाँ पर जल का प्रवाह अधिक होगा, तो यह अपने साथ बहुत बड़े बड़े बोल्डर लेकर आएगी, बहुत बड़े बड़े पत्थर लेकर आएगी। लेकिन जब वो धीरे धीरे इस क्षेत्र में आएगी तो क्या होगा कि वह एक तो पानी की गति कम होगी, पानी की गति कम होगी, उसका प्रवाह कम होगा, तो अपने साथ जो अपवाहित मलबा लाएगी उसकी मात्रा कम होगी, तो वो धीरे धीरे क्या करेगी, छोड़ते हुए चलेगी। और जैसे छोड़ते जाएगी तो अमूमन जब इस क्षेत्र में आएगी तो पानी का प्रवाह एक तो ऐसे होगा, पानी का प्रवाह एक तो ऐसे होगा, दूसरा ये ऐसे भी होगा। ठीक है, तो अब एक बात बताइए कि जब पानी का प्रवाह ये पश्चिम से पूरब की ओर जाएगा, उस ढलान की तरफ जाएगा, तो यहां पर जो पानी का प्रवाह होगा वो धीरे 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 इधर कमता जाएगा और जो मलबा होगा वो धीरे धीरे छूटता चला जाएगा। फिर जब प्रवाह, चूंकि ये हिमालय से नदियां निकलेंगी तो हिमालय की नदियां जब उत्तर से दक्षिण की ओर बहेंगी ऐसे करके, तो उत्तर से दक्षिण की दिशा में जब हिमालय की नदियां बहेंगी तो वो जो पानी का प्रवाह होगा, जो उसके साथ मलबे होंगे, जो कचरा होगा या जो अवशेष होगा, वो इधर आते आते बिल्कुल ही समाप्त हो जाएगा या बहुत कम होगा। अब देखिए यहां पर आपने चंबल का बीहड़, उत्खात भूमि, खड्ड, इस टाइप का वर्ड सुना होगा आपने कभी। तो इसका निर्माण कैसे होता है? यह एक भौतिक प्रक्रिया है और कहीं न कहीं इस पूरी भौतिक प्रक्रिया में हमारा जो भौगोलिक कारक हैं, चाहे वो वर्षा हो, जलवायु हो, भौतिक संरचना हो, या अपवहन कह सकते हैं उसको, अपवहन हो, वायु राशियां हो, ये सब प्रभावित करती हैं इन सारी चीजों को। और इसी कारण जब आप देखेंगे तो ये तराई मिट्टी क्या है, वही गाद है जो वर्षा जल के द्वारा या जो नदियां अपवाहित होती हैं उस नदियों के द्वारा लाया जाता है। यह नई होती है, यह पुरानी होती है, है दोनों ही वही। अब देखिए तराई मिट्टी में जब महीन गाद जमेगा तो ये दलदली होगा। ये भावर मिट्टी क्या होती है, कंकड़ीली ज्यादा होती है। कंकड़ीली ज्यादा इसलिए होती है क्योंकि वो प्रवाह वहां ताजा होता है और ताजा प्रवाह के साथ इसकी चट्टाने आती हैं साथ में, तो यहाँ कंकड़ीली कंकड़ ज्यादा मिलेंगे और यहाँ पर गाद ज्यादा मिलेगा। अब समस्या ये है कि न तो कंकड़ में फसल उपज सकता है, न कंकड़ में धान की खेती होगी, न गेहूं की खेती होगी, न चना की खेती होगी, न दलदली भूमि यहां होगी। लेकिन यहां पर घास जरूर होगा, यहां पर घास जरूर होगा, घास के मैदान होंगे। और जब घास के मैदान होंगे तो घास का मैदान क्या करेगा, क्योंकि दलदली भूमि है तो घास होगा। अब घास होगा तो यहां कुछ न कुछ तो जीव रहेंगे ही। और यही बात मैं आपको इंट्रो में कह रहा था, शुरू में कह रहा था कि जब तराई मिट्टी होगी या तराई मैदान होंगे, यहां घास होंगे, यहां बीमारियां होंगी। और जब बीमारियां होंगी तो लोग यहां नहीं रहेंगे, कोई भी लोग अस्वस्थ नहीं रहना चाहता। यहां वन्यजीव कम मिलेंगे, छोटे छोटे जीव मिलेंगे लेकिन बड़े वन्यजीव नहीं मिलेंगे। वही चीज जब इधर की आप बढ़ेंगे तो ये गंगा का मैदान कहलाएगा, जो रोहिलखंड का मैदान और अवध का क्षेत्र है। जब आगे हम जलवायु वाला आपको दिखाएंगे तो जलवायु के क्षेत्र, जलवायु वाले स्लैब में ये क्लियर हो जाएगा आपको कि यह जो क्षेत्र है गंगा का मैदान, ये गंगा का मैदान जिसमें रोहिलखंड और अवध क्षेत्र का मैदान आता है। मैंने नामकरण केवल किया है आपको कि यह आप जान जाएं, आप यह समझ सकें कि अवध हमने वर्गीकरण कैसे कैसे किया है और कैसे हम यह डिफाइन कर सकें कि बुंदेलखंड यहां इंपॉर्टेंट क्यों होता है।
हमारा केवल परिचय इसी बात को लेकर, मैं पूरी यूपी को अभी नहीं बता रहा हूं और पूरी यूपी से अभी हमें कोई लेना देना नहीं है। पूरी यूपी को मैं केवल इसलिए बता रहा हूं कि अमूमन आप लोगों के मन में यह होता है कि जो चीजें यूपी में घट रही हैं बुंदेलखंड में ऑब्वियसली वही चीजें होंगी। भाई मेरे कैसे हो सकती है जब भौगोलिक संरचना एक जैसी नहीं है? आप यहां की वर्षा अलग है या यहां की वर्षा अलग है। यहां की वर्षा अमूमन डेढ़ सौ से दो सौ सेंटीमीटर होती है, यहां की वर्षा डेढ़ सौ से दो सौ सेंटीमीटर की होती है और यहां सौ से एक सौ पचास के बीच में होती है। तो कैसे एक जैसी होगी? यही वर्षा यहां आकर सत्तर से अस्सी सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो जाती है। मथुरा जैसे आप जगह पर देखेंगे जहां तो बिल्कुल ही वर्षा नहीं होती है, चालीस पचास प्रतिशत से भी कम होती है। फिर कैसे इक्वल होगा? और चूंकि बुंदेलखंड एमपी और यूपी दोनों को रिलेट करता है, बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है आपने इससे पहले देखा कि वो विंध्यन क्षेत्र है, यानी विंध्यन चट्टाने जो हैं उससे बनी हुई है, ठीक। और उसमें कुछ क्षेत्र जो हैं, ये ललितपुर वाला जो एरिया है, यहाँ पे गोंडवाना लैंड का भी हिस्सा है, इधर भी कुछ पोर्शन आते हैं। तो जब भौतिकी संरचना ही एक जैसी नहीं है, भूभौतिकी ही एक जैसी नहीं है, तो उसके ऊपर की विशेषताएं एक जैसी कैसे हो सकती है? लेकिन सरकार इसको डेवलप करने की कोशिश कर रही है। क्यों डेवलप करने की कोशिश कर रही है? क्योंकि यह बिल्कुल भी निर्जन क्षेत्र नहीं है, यहां पर मानव संसाधन है, मानव रहते हैं। यहां पर 1970 में झांसी में भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स की स्थापना की गई थी, भले वह जीर्ण शीर्ण अवस्था में है। तो इसका उद्देश्य था ना कि इसको डेवलप करना है, और यह यूपी का एक कोर सेक्टर रहा है, तभी तो अब इस भौतिक विभाजन के बाद हम देखते हैं अपवाह तंत्र। मैंने आपको बताया क्या कि हिमालय कैसे आती है, वहां से नदियां कैसे निकलती हैं। आप यह देखिए कि जब हिमालय से नदियां निकली और ऊपर आगे बढ़ी, ये यमुना का रेंज है, इससे बेतवा, केन, धसान, ये सारी नदियां यहां अपवाहित हो रही हैं। कहने का अर्थ है कि बुंदेलखंड में नदियां भी हैं। भौतिकी संरचना में भी आपको जीने के लिए क्या चाहिए? भोजन, कपड़ा और मकान, ये ना। तो भोजन, कपड़ा और मकान में भोजन के लिए पानी चाहिए, खाद्य सुरक्षा चाहिए, खाद्य पोषण चाहिए, अच्छा भोजन चाहिए। तो अच्छे भोजन के लिए क्या चाहिए हमें? जल चाहिए ताकि हम फसल उपजा सकें, पीने के लिए पानी चाहिए अच्छा, ये हम कर सकें। मिनरल वाटर्स खरीद कर नहीं पी सकते ना हमेशा।
और यदि मिनरल वाटर भी आएगा तो यहाँ कितना महंगा पड़ेगा, आप सोचो जरा सा कि दिल्ली से चलकर आएगा, मथुरा से चलकर आएगा, इलाहाबाद से चलकर आएगा, तो जो बोतल इलाहाबाद में दस रुपए में मिलती है, यहाँ आते आते वो अमूमन हो सकता है पच्चीस रुपए में मिलेगी। तो बताओ यहाँ आजीविका का साधन नहीं, नहीं है, रहने के पैसे नहीं है, तो ये पानी कैसे खरीदेगा और कहाँ से खरीदेगा? तो भाई बस इस चीज का ध्यान रखो कि यहाँ पर अप, यहाँ का जो अपवाह तंत्र है, यहाँ का अपवाह तंत्र भले स, उतना समृद्ध नहीं है लेकिन समृद्ध है। अब समस्या क्या है यहाँ पर कि ये जो केन बेतवा वाला विवाद है, केन बेतवा वाला विवाद आपने पढ़ा होगा, आपने सुना होगा कहीं, ये चूंकि अमूमन चर्चा में रहता है, केन बेतवा का विवाद है। इस विवाद के कारण यहां पर क्या होता है, जब तक विवाद का कोई निराकरण नहीं निकलेगा, कोई संरचना, कोई वो नहीं निकलेगा, कोई आ, क्या कहते हैं उसको, कोई समाधान नहीं निकलेगा, तब तक आप क्या करेंगे, फिर ऐसे ही चल रहा है और ऐसे ही चीजें आगे बढ़ती रहेगी। ना तो यहां सरकार कोई प्लानिंग कर पाएगी, ना कोई योजना चल सकती है यहां पर, ना आ, लोग कोई प्लानिंग कर सकते हैं, ना निवेशक निवेश करेगा, ना उद्यमी यहां पर रुचि लेंगे। क्योंकि उद्यमी को क्या चाहिए, उद्यमी को चाहिए रिटर्न। और भाई बुंदेलखंड में एक कहावत है, गगरी फूटे गगरी ना फूटे खसम मर जाए। खसम का अर्थ है भाई वो हस्बैंड, गगरी ना फूटे खसम मर जाए। कहने का अर्थ है कि बुंदेलखंड में जो पानी का संसाधन है वो कम है, लोग औरतें जल लेने के लिए बहुत दूर तक जाती हैं। अब निवेशक चाहता है कि हम यहां यदि कोई ऐसा प्रोजेक्ट लेकर आए कि जिससे कि हम यहाँ के भूजल का दोहन कर सकें, जमीन से जल निकाल करके यहाँ के लोगों को दे सकें, तो यह हमारे लिए भी उपयोगी होगा और वहां के लोगों के लिए भी। अब देखिए कि अपवाह तंत्र इतना समृद्ध है, यहाँ जल है, जल के साधन हैं, ये पहाड़ियां हैं, मतलब प्लेन, अक्सर तो ये प्लेन मैदान है, कहने का अर्थ उद्योग लग सकता है यहाँ पर। उसके बावजूद नदियां हैं यहाँ पर, वो रिफाइन जल को मतलब रिफाइन कर सकती हैं, एक तरीके से उसका उसे संशोधित करके पेयजल पीने योग्य बना सकती हैं। बावजूद निवेशक के लिए समस्या क्या है, निवेशक को क्या चाहिए? निवेशक को चाहिए कि जहां वह निवेश कर रहा है उसके रिटर्न की संभावना अधिक हो।
मैं आपको केवल इस बात को बताने का प्रयास कर रहा हूं कि एक क्षेत्र के एक विशेष टॉपिक के कितने सारे डायमेंशन हो सकते हैं और वह किस प्रकार किन किन चीजों को कवर कर सकता है, और आपके मेंस के लिए ये इंपॉर्टेंट है। प्रश्न ऐसे ही बनते हैं और आपको बदलते पैटर्न के अनुसार आगे बढ़ना पड़ेगा। तो क्या करता है निवेशक को चाहिए रिटर्न, और निवेशक रिटर्न इसलिए वो क्या चाहेगा कि वहां T E E triple E, यानी वहां ट्रांसपेरेंसी हो गवर्नमेंट में, एफिशिएंसी हो, मतलब दक्षता हो। दक्षता कहने का अर्थ क्या है कि वहां कुशल मानव संसाधन हो। कुशल मानव संसाधन नहीं होंगे, अनस्किल्ड लेबर होंगे, तो अनस्किल्ड लेबर क्या करेंगे? काम तो बहुत करेंगे वो, वो दिन रात आठ घंटे की बजाय दस घंटा काम करेंगे, लेकिन उसकी प्रोडक्टिविटी कम होगी, वो कम प्रोडक्टिव कर पाएंगे, वो उस उनकी जो प्रोडक्टिविटी होगी वो स्किल्ड लेबर की अपेक्षा कम होगी। तो कुशल या दक्ष संसाधन चाहेंगे। फिर क्या चाहेंगे वो? इकोनॉमिक रूप से, सॉरी इकोनॉमिक रूप से वो स्ट्रांग हो, यानी आर्थिक लाभ उसका हो दिखे, आर्थिक लाभ दिखे उसे, और वह इफेक्टिव भी हो, प्रभावी भी हो, वह प्रभावी भी हो, यानी उसके परिणाम पॉजिटिव हो, परिणाम सकारात्मक हो। एक इन्वेस्टर ये चाहता है, एक फैसिलिटेटर ये चाहता है, और इसके लिए वह क्या सोचता है कि वहां क्या हो सकती है, वहां की गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, यानी अकाउंटेबल अकाउंटेबल हो, वह इनोवेटिव हो, वहां इनोवेशन होता रहे, और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वह डिसेंट्रलाइज हो, डिसेंट्रलाइज हो। अब देखिए, यदि इतनी सारी चीजें नहीं होंगी, बुंदेलखंड भाई किनका इलाका है? बुंदेलाओं का इलाका है, छत्रसालों का इलाका है। वहां आन बान और शान की बात चलती है। जो लोग बुंदेलखंड से हैं वो इस बात को अमूमन जानते हैं कि प्राण जाए पर वचन न जाए, हमें महात्मा महाराणा प्रताप का खून दौड़ता है।
कुछ भी हो जाए सर नहीं कटा, सर कटा सकते हैं, सर झुका नहीं सकते। और इससे क्या होता है, इससे वहां एक ऐसे वर्ग का जन्म होता है जो जिसे लोग हम बाहुबली कहते हैं। और उन्हें क्या चाहिए आपसे? उन्हें चाहिए भाई हमारे इलाके में यदि तुम इन्वेस्ट करोगे तो इसका 25% हमें चाहिए। यदि तुम हमें 25% देते हो तो अपना उद्योग लगाओ, लोग जिए, वह पर्यावरणीय दृष्टिकोण से सही है या नहीं है उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। वह वहां की आजीविका को समृद्धि समृद्धि देगा या आजीविका के लिए लाभदायी होगा या नहीं होगा, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हमें ये चीज चाहिए। अब बताइए कि इस क्षेत्र में इन्वेस्टर आना चाहेंगे कभी? आप अपना उद्यम लगाना चाहोगे कभी? कभी नहीं। तो इसीलिए इन्वेस्टर इस चीज की कल्पना करती है या इन्वेस्टर इस चीज को चाहती है कि यहां पर ये सारी चीजें बनी रहे। सरकार इसके पीछे भी काम कर रही है, मैं बताऊंगा आपको कि कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रही है वहां, कैसे सरकार अपने बजट 2024-25 में यूपी के जो बजट आए उस यूपी के बजट में कैसे इसको लेकर के वो उसने कोशिश किया है। कोशिश कहने का अर्थ है क्या कि वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर बना रही है, वहाँ ऊर्जा के लिए वो जैसे सोलर में सोलर पार्क विकसित कर रही है 4000 मेगावाट की। यह बुंदेलखंड के लिए एक नया इनिशिएटिव है, वो वहां के लिए एक नई प्रोजेक्ट है। तो इस तरीके का है जो सरकार चाहती है वहां पर करने के लिए, लेकिन बावजूद नहीं हो पा रहा है। तो कई सारे आयाम है, मैंने एक दो का डायमेंशन लिया यहाँ पर। और कहने का अर्थ है कि इतने सारे, अब अमूमन इस बात को जानिए जो मेंस के लिए आपको इंपॉर्टेंट होगा कि ये तो वहां की समस्याएं थी, मैंने वहां का समाधान भी दिखाया कि सरकार ऐसे ऐसे चाहती है या एक निवेशक क्या चाहता है। अब चूंकि यह क्षेत्र इतना समृद्ध है, यहाँ के अपवाह तंत्र इतने अच्छे हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ की सिंचाई परियोजनाएं होंगी, चाहे वो मध्यम सिंचाई परियोजना हो, लघु सिंचाई परियोजना हो, वृहद सिंचाई परियोजना हो, सरकार इस परियोजना को यहाँ स्टेब्लिश करना चाहेगी। और जब वो परियोजनाएं होंगी, परियोजना किसी न किसी नदी पर होंगी, चाहे आप देख लीजिए कि नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र है ना, उसके अलावा रिहंद है या एक दो और जो है झांसी या ललितपुर में, इसके अलावा कोई परियोजना यहाँ नहीं चलती है, जल विद्युत परियोजना या पन बिजली परियोजना नहीं चलती है। जैसे परीक्षा वाला है, झांसी का परीक्षा है, तो इस जब परियोजनाएं ही नहीं होंगी या संसाधन ही नहीं होगा तो यह जो अपवाह तंत्र है, इस अपवाह तंत्र की उपयोगिता क्या रहेगी? एक तो ये बात हुई।
दूसरी बात, आप यदि मन की बात से सुनते हैं, सुनना चाहिए, हर विद्यार्थी को ये चीज सुनना चाहिए। जब आप देश के उस पोस्ट पर जाना चाह रहे हैं जहां से देश का एक जिला कंट्रोल होगा, तो आपको यह जानना चाहिए कि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं या आपसे पहले जो ये नीति निर्देशक लोग हैं जो नीति निर्माण करते हैं, वो उनके मन में विजन क्या है, वो क्या-क्या देश में परिवर्तन लाना चाहते हैं। तो मैं, मेरे कहने का अर्थ है कि केवल मोदी जी जो प्रधानमंत्री हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री की मन की बात में जालौन डिस्ट्रिक्ट के, जालौन जो डिस्ट्रिक्ट है बुंदेलखंड का, इसमें नून नदी की एक चर्चा की गई थी, ठीक है। नून नदी की चर्चा इसलिए की गई थी, वह नदी वहां सूखते जा रही है और इसके लिए तत्कालीन डीएम ने क्या किया कि एक चेक डैम बनवाया वहां पर। चेक डैम का अर्थ होता है कि नदी को बीच में बांध करके एक बांध का निर्माण कराया गया ताकि वहां पर जल भराव हो सके, जल इकट्ठा हो सके, मवेशी आकर पानी पी सके, जो आसपास के लोग हैं वह उसे सिंचाई के लिए उपयोग कर सकें या उसका एक अन्य उपयोग हो, चरागाह बढ़ सके, फसल उत्पादकता हो सके। कहने का अर्थ है कि जल के जितने संभावित उपयोग हैं वो किया जा सके, इसलिए इन्होंने चेक डैम का निर्माण किया। बहुत अच्छी परियोजना थी ये, बहुत अच्छा कार्य भी किया इसने, सफल रहा। लेकिन अब देखिए एक परियोजना के दो पक्ष कैसे होते हैं कि इसका सकारात्मक प्रभाव यदि है तो इसका नकारात्मक प्रभाव क्या होगा। चेक डैम जब बना तो मान लीजिए एक डैम नदी पर यहां बना और एक डैम यहां बना, तो ये जो बीच का एरिया है, ये जो बीच का गैप है, इस बीच के गैप का क्या हुआ, यहां भी तो आबादी रहती है, यहां भी तो पशु रहते हैं, यहां भी तो संसाधन है। ये यहां जल है, बीच में जल का, बीच में जल की कमी होती है और ये क्षेत्र इसका दुष्प्रभाव पड़ता है। दुष्प्रभाव that means क्या हुआ, वहां जल का अभाव होता है, तो धीरे धीरे नदियां सूखने लग गई या वहां पर जल नहीं मिलने लगा पर्याप्त मात्रा में। और जब पर्याप्त मात्रा में जल नहीं मिलेगा तो आजीविका प्रभावित होगी। और मैं बार-बार कह रहा हूं कि सरकार की कोई भी योजनाएं होती हैं, सरकार की कोई भी परियोजनाएं होती हैं, वह सामाजिक आर्थिक विकास को लेकर चलती है, सामाजिक आर्थिक कल्याण को लेकर चलती है। आपने समावेशी विकास का नाम सुना होगा, तो समावेशी विकास का ही अर्थ क्या है?
कि समाज के निचले स्तर से लेकर के एक जो समाज जिसे डिनोट करता है कि यह समृद्ध स्तर है या यह जो है विकसित स्तर है, वो निचले स्तर और ऊपर के स्तर दोनों के स्तर का, का जो गैप है इसको समाप्त करना। ठीक है, तो हमारे कहने का अर्थ है कि कोई भी परियोजनाएं हैं उसको आप इस दृष्टिकोण से पढ़ें, किसी भी क्षेत्र को पढ़ें तो केवल इस दृष्टिकोण से ना पढ़ें कि इसके बेनिफिट ही हैं, इसके लाभ ही हैं, इसके नुकसान भी होते हैं। और जहां नुकसान की बात आएगी वहां आपको यह ध्यान देना होगा कि सरकार इसके लिए कौन सा प्रयास कर रही है, सरकार इसके लिए क्या-क्या योजनाएं चला रही है, सरकार कैसे। अब वो योजनाओं की बात आती है तो मैं ज्यादा तो नहीं, लेकिन एक दो बात जरूर कहूंगा कि जब बजट आता है तो आप बजट देखा कीजिए। बुंदेलखंड को लेकर कई सारी योजनाएं आई हैं। ग्रीन हरित, ग्रीन हरित, ये हरित बजट टैगिंग एक वर्ड है, हरित बजट टैगिंग, इस चीज को आप देखेंगे यह जो है उत्तर प्रदेश सरकार के बजट में लाया गया। क्यों लाया गया? ताकि उस कोई भी उद्योग है या उद्यम है वह स्थापित हो, लेकिन वह पर्यावरणीय दृष्टिकोण को ध्यान में रखे, वह पर्यावरण के लिए कितना अनुकूल अनुकूल होगा या वहां के लोगों के लिए कितना लाभदायक होगा, इस हेतु उसने ग्रीन ये सॉरी हरित बजट टैगिंग का जो एक शब्द है या एक अवधारणा है इसको लाया। ये, ये सब छोटी-छोटी चीजें हैं, छोटी-छोटी स्कीम है या छोटी-छोटी बातें जिसको मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं। बस आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको क्या-क्या चीजें पढ़नी है, क्या-क्या नहीं पढ़नी है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग देखते हैं, आ, ये मैंने जलवायु, यहां भी हम लोग मेनली बुंदेलखंड वाला ही देखते हैं। आपको मैंने कहा था ना कि जलवायु जब होती है, मैं आपको बस एक बेसिक चीज बताता हूं यहाँ पे, ज्यादा तो नहीं क्योंकि मेनली चीजें तो मैंने डिस्कस कर दी। आप केवल यह देखिए कि भारत की जलवायु, यह मानसून यहां पर बंगाल की खाड़ी से प्रवेश कर रही है, और आप देखिए कि यह जो एरिया है ये लगभग यूपी का एरिया है इस तरीके से, यानी यहां पर उत्तर प्रदेश में बंगाल की खाड़ी से मानसून प्रवेश करती है और यहां पर छोटा सा एरिया है जो कि अरब सागर या अरब सागर से जो हवाएं होती हैं वो प्रवेश करती हैं और ये वर्षा कराती हैं। तो ये अरब शाखा और ये बंगाल की खाड़ी से जो मानसून आता है या मानसूनी हवाएं आती हैं, ये दोनों आगरा में आकर मिल जाती हैं। ये दिल्ली के आसपास आगरा, यहां आकर मिल जाती हैं।
अब अधिक वर्षा कौन कराती है? आप ये कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, यहीं पर देखिए बात फैक्ट और कॉन्सेप्ट की आती है कि आपको कॉन्सेप्ट क्या करता है और फैक्ट क्या करता है। और यही बात मैं कह रहा था कि जब आप पढ़ाई करते हैं या जब बच्चे निष्कर्ष कहते हैं, निष्कर्ष लिखना चाहते हैं, मैंने आपको नॉलेज की बात की थी ना कि जो बिगिनर बच्चे होते हैं उसमें नॉलेज पर्याप्त होता है, ये नॉलेज की कमी होती है। जो फैमिलियर होते हैं उसमें नॉलेज पर्याप्त होता है, लेकिन जो अनुभवी बच्चे होते हैं उसमें कहीं ना कहीं स्किल, चाहे वो कम्युनिकेशन का स्किल हो या राइटिंग स्किल हो, कहीं ना कहीं इसका अभाव होता है। अब देखिए नॉलेज को दो स्तर पर बांटिए। नॉलेज, नॉलेज एक तो हुआ इंफॉर्मेटिव नॉलेज, इसने इंफॉर्मेशन दे दी, ठीक है, इसने इंफॉर्मेशन दे दी कि भारत में अधिकांश वर्षा बंगाल की खाड़ी से जो हवाएं आती है या उधर से जो मानसून आती है उससे होती है, ठीक, ये इंफॉर्मेशन मिल गया आपको। लेकिन एक इंफॉर्मेशन यह भी मिला कि कुछ वर्षा अरब शाखा से होती है, दूसरा इंफॉर्मेशन। तीसरा इंफॉर्मेशन यूपी के क्षेत्र से कि ये दोनों आगरा में आकर मिल जाती हैं, ठीक। तीसरा इंफॉर्मेशन कि मथुरा में बावजूद इसके कम वर्षा होती है। चौथा इंफॉर्मेशन कि जब यह वर, अरब बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाएं उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती हैं तो शिवालिक हिमालय का क्षेत्र होने के कारण ये हिमालय से टकराती हैं और वहां वर्षा कराती हैं। यह भी इंफॉर्मेशन है। इंफॉर्मेशन यहां पर अधिक वर्षा होती है क्योंकि यहां पहले टकराती हैं, और जब इससे ये धीरे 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 ऊपर की बढ़ और बढ़ना चाहती है, यहां वर्षा कम होती जाती है, ठीक। ये यह सारा था इंफॉर्मेशन। अब हम बात करते हैं विजडम की। विजडम कि जब इंफॉर्मेशन आपको निष्कर्ष तक ले जाए कि ऐसा क्यों होता है और इसके क्या प्रभाव हो सकते हैं, यह होता है विजडम। और जब यह हो जाए, जब ये निष्कर्ष आप निकालने के योग्य हो जाए, तब माना जाता है कि आपका स्किल डेवलप हो गया। और स्किल को तब हम बांटेंगे दो क्षेत्र में, एक तो राइटिंग स्किल और दूसरा कम्युनिकेशन स्किल। राइटिंग स्किल आपको मेंस रिटर्न में काम आएगा और कम्युनिकेशन स्किल इंटरव्यू में, क्योंकि एग्जामिनर आपके बेसिक ज्ञान का, आपके बेसिक नॉलेज का निरीक्षण पीटी में कर लेता है, आपके बृहद ज्ञान का, या आप किसी चीज को किस प्रकार समझते हैं, आपका दृष्टिकोण क्या है, आपकी नजरिया क्या है, आपका नजरिया क्या है, आप उसके बारे में कैसे सोचते हैं, यह मेंस में आंक लेता है। लेकिन आप व्यवहारिक तौर पर वैसे हैं या नहीं, इसके लिए कम्युनिकेशन स्किल होना बहुत जरूरी है और यह इंटरव्यू में आपको इंटरव्यूअर माप लेता है। तो आपके लिए यह तीनों उतना ही इंपॉर्टेंट है। और यह मैं केवल इसलिए कहता हूं कि आप किसी भी चीज को पढ़ रहे हैं तो आपका दृष्टिकोण कैसा होना चाहिए, आप कैसे उस चीज को जज कर सकते हैं और कैसे सरकार के लिए, चूंकि आप ब्यूरोक्रेट्स जब बनेंगे आप सरकार के अधीन काम करेंगे। ये ब्यूरोक्रेट शुरू से ही सरकार के अधीन काम कर रहे हैं और पॉलिसी मेकर अलग है। आपको पॉलिसी को संचालित करना है, उसको आप अपने आपके एमएलए होंगे या जो आपके एमपी होंगे, आपको समझाना होगा कि आपने जो ये पॉलिसी है दी है या आपने जो यह सरकार का जो सरकार की यह जो पॉलिसी है या सरकार की जो नीतियां हैं यह इस क्षेत्र के लिए कितनी उपयोगी हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। तो जलवायु, और मैं यही बात बता रहा था आपको कि बुंदेलखंड का यह जो रीजन है इसमें तालाब है और कौन-कौन सी झीलें हैं, कौन-कौन से तालाब, ये सब बेसिक नॉलेज है, यह फैक्ट है। यह फैक्ट आपको केवल ध्यान में रखना है, याद रखना है, समझना है, लेकिन क्यों है यह मैंने बताया आपको इससे पहले, इसका रीजन क्या-क्या हो सकता है। अब जब झील, तालाब, ये सारा सारी चीजें आपने पढ़ी, तो ये है सिंचाई प्रणाली, इरिगेशन वाला, कि इसमें इरिगेशन रिसोर्स कौन-कौन से हैं। चूंकि ये I think कम दिख रहा होगा आप लोगों को, ये इमेज थोड़ा सा धुंधला मिला हमें, लेकिन मैं अमूमन आपको बता देता हूं कि ये जो irrigation and water resource department का न्यूज है, इसमें कैनाल वाला कैसे है कि कौन-कौन से क्षेत्र में कैनाल कितने हैं या उसका क्या क्षेत्र है। तो आप ये जो बुंदेलखंड वाला एरिया देख रहे हैं, इस बुंदेलखंड वाले एरिया में भी कनाल हैं, नहरें हैं। और मैंने आपको कहा था कि ये जो सिंचाई परियोजनाएं चलती हैं या लघु या बृहद या मध्यम परियोजनाएं चलती हैं, ये जो नहर सिंचाई परियोजना चलती हैं, ये नहरों का निर्माण करती हैं और कृषि एग्रीकल्चर के लिए लाभदायी होती हैं।
बुंदेलखंड में मृदा निर्माण की प्रक्रिया मैंने आपको बताया, ये फैक्ट केवल मैं बता रहा हूं कि मृदा निर्माण या मृदा कैसी होती है, राकर, परुआ, काबर, मार, ये जो सारे हैं बुंदेलखंड क्षेत्र की मृदाएं हैं। और जब इसकी फसल या इसके फसल अलग होंगे, इसके फसल, इसके फसल, इसके फसल, फसल पैटर्न अलग होगा। मृदा कहने का अर्थ केवल हमारा यही है कि बुंदेलखंड की जो भी मृदाएं हैं वो एक समान नहीं है। छोटा सा क्षेत्र है, उस छोटे से क्षेत्र में भी यदि इतनी भिन्नताएं पाई जाती हैं तो वहाँ फसली विविधता होगी। और फसली विविधता अमूमन वहां पर गेहूं, गेहूं के बाद चना और गन्ना, ये चीजें पाई जाती हैं, गेहूं, चना और गन्ना। ठीक है, तो ये मृदा है और मृदा के कारण जो फसली विविधता होती है, यह मैंने बताया मृदा का जो निर्माण है या मृदा आ, किस प्रकार की मृदाएं पाई जाती हैं और इसकी उपयोगिता मैंने डिस्कस की आपको। अब यहाँ पर जो खनिज पाए जाते हैं, एक मिनट में इसके नेक्स्ट स्लाइड में, हाँ, क्योंकि इस स्लाइड में आपको खनिज का बहुत वितरण तो दिख रहा होगा कि यह एरिया है बुंदेलखंड का, इसमें कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, लेकिन इस इमेज में आप देखिए आपको यह दिख जाएगा कि ये जो बुंदेलखंड वाला एरिया है, ठीक है, बुंदेलखंड वाला जो एरिया है, जालौन, हमीरपुर, चित्रकूट, महोबा, इसमें कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। कहने का अर्थ है कि ये संसाधन क्षेत्र, ये जो संसाधन समृद्ध क्षेत्र है, ये खनिज समृद्ध क्षेत्र है। इस खनिज समृद्ध क्षेत्र में इतने सारे खनिज पाए जाते हैं, तो बावजूद इसके यहाँ पर इतनी संपन्नता क्यों नहीं है? इस सारी चीजों की चर्चा आपको, इस सारी बातों को आपको ध्यान रखना होगा, आपको देखना पड़ेगा। अब यह देखते हैं कि जब सारी बातें हैं, इतना खनिज संसाधन है, इतने समृद्ध जलवायु है, इतना समृद्ध कृषि क्षेत्र है, फसल विविधता है, अपवाह प्रणाली है, बावजूद इसके यह बुंदेलखंड का क्षेत्र विकसित क्यों नहीं है? हम आपको आगे ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट बताएंगे। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में यह कहा गया है कि उत्तर प्रदेश का जो बुंदेलखंड एरिया है वो मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड की अपेक्षा कम विकसित है। है दोनों क्षेत्र एक, दोनों के इकोलॉजिकल सिस्टम एक है, दोनों का इकोसिस्टम एक है, दोनों की जलवायु एक जैसी है, दोनों की आजीविका या जो लोग वहां रह रहे हैं वह एक जैसा है। बावजूद इसके ऐसा क्यों है कि यूपी का बुंदेलखंड कम विकसित है और एमपी का बुंदेलखंड अधिक विकसित है? ठीक है, तो ये सारी चर्चा हम करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज दिखाएं कि जब सारा संपन्न है, वहां संसाधन संपन्न क्षेत्र है, बावजूद इसके वहां पर अंतिम छोर कनेक्टिविटी नहीं है।
ठीक है, लास्ट मील कनेक्टिविटी नहीं है, और लास्ट मील कनेक्टिविटी नहीं होने की वजह से क्या होता है कि जो सरकार की पॉलिसी है, जैसे पीडीएस पॉलिसी, जो सरकार ने पीडीएस चालू किया, वो नहीं पहुंच पाता है अंतिम छोर तक, या जो लोग आम जनता अपनी समस्या सरकार तक नहीं पहुंचा पाते हैं। तो समस्याएं दोनों तरफ से हैं, और इस चीज, चीज को दूर करने के लिए यह परियोजनाएं चली एक्सप्रेसवे का। इससे क्या होगा, एक्सप्रेसवे से कनेक्टिविटी बढ़ती है, और कनेक्टिविटी हर क्षेत्र में उपयोगी है। कनेक्टिविटी केवल आवागमन को लेकर ही नहीं होती है। कनेक्टिविटी जब आवागमन चालू होगा तो आवागमन के जरिए हम सरकार अपनी नीति वहां तक पहुंचा सकती है, सरकार लोगों से संपर्क बना सकती है, और जब वहां पर लोग आना जाना शुरू करेंगे, माइग्रेशन होगा एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह के लोग यहाँ आएंगे, उद्यमी आएंगे, निवेशक आएंगे, या जो बाहर, बाहर से पर्यटक आएंगे, सब मिलकर इस क्षेत्र को विकसित करेंगे। कहने का अर्थ केवल इतना ही है। तो अमूमन एक छोटी मोटी परिभाषा में आप इस चीज को समझ लें। और ये बुंदेलखंड में आप देखें झांसी हवाई अड्डा और एक चित्रकूट हवाई अड्डा, ये दोनों राष्ट्रीय हवाई अड्डा हैं। अब एक चीज ये देखें कि जब समस्या इतनी आई तो सरकार, मैंने आपको कहा ना कि सरकार प्रयास करती है, तो सरकार कैसे प्रयास करती है? सरकार ने दिया ना आपको, लो भाई बुंदेलखंड परियोजना ले लो, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे परियोजना। और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे परियोजना के साथ उसने क्या किया कि औद्योगिक कॉरिडोर भी विकसित किए कि जो एक्सप्रेसवे हैं उसके दोनों साइड औद्योगिक कॉरिडोर होंगे, और औद्योगिक कॉरिडोर जब होंगे तो क्षेत्र स्वतः विकसित हो जाएगा। बावजूद अब यह देखते हैं कि इतनी सारी चीजें हैं, वहां पर औद्योगिक कॉरिडोर हैं और बहुत सारी जो चीजें देखी आपने वो सब था। बावजूद अब देखते हैं ये नेक्स्ट स्लाइड में कि ये जो उत्तर प्रदेश का एरिया है, ये पूरा उत्तर प्रदेश का एरिया है, और इसमें हम देखेंगे कि बुंदेलखंड के एरिया में आपदाएं कौन-कौन सी हैं। यह बुंदेलखंड का एरिया है, ओ सॉरी, यह बुंदेलखंड वाला एरिया है। इस बुंदेलखंड के एरिया में आपदाएं कौन-कौन सी हैं? यहां बाढ़ आता है, सूखा होता है। तो सूखा आने का तो ये रीजन आप समझ गए कि सूखा क्यों आता है या सूखा क्यों होता है। सूखा इसलिए क्योंकि वर्षा कम है, और वर्षा कम है तो फसल कम होगी, फसल कम होगी तो वहां पर जो आजीविका के साधन होंगे या जो खाद्य उद्योग होगा वह कम होगा, लोगों का पोषण स्तर कम होगा, और जब पोषण स्तर कम होगा तो शिक्षा और स्वास्थ्य दोनों गिरेगा। इस तरीके से ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट इसको कम दर्शाएगा।
लेकिन इसको दूर करने के प्रयास भी सरकार करती है और ये दूर करने के प्रयास करती है या जो योजनाएं चलाती है, आपको यह योजना और कुछ योजनाएं हैं जो कि एक लिस्ट मिलेगा आपको, इस लिस्ट में आपको देखना पड़ेगा कि कौन-कौन सी योजनाएं सरकार सूखे से बुंदेलखंड को बचाने के लिए, जैसे बुंदेलखंड राहत योजना चलाई थी एक, वह हुआ था। एक बुंदेलखंड संस्था एनजीओ थी, उसने एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी कि घास से भोजन, इस तरीके का एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी। तो उस कहने का अर्थ है कि वो रिपोर्ट क्या है वो मायने कम रखता है, किस नाम से प्रकाशित हुई मायने कम रखता है। मायने यह होता है कि उस रिपोर्ट की आवश्यकता क्यों पड़ी या उस रिपोर्ट में ऐसी क्या बातें थी जो उस, जिसका हेडिंग यह हुआ। बुंदेलखंड संस्थान नामक एक एनजीओ ने एक और रिपोर्ट दी थी, भूख से मौत। भूख से मौत का अर्थ है क्या कि वो इस बात का ध्यान सरकार का आकर्षित करना चाहते हैं कि यहाँ पर कुपोषण अधिक है, यहाँ पर खाद्य प्रणालियां कमजोर हैं, यहाँ के जो खाद्य उत्पादक क्षेत्र हैं वो उतने समृद्ध नहीं है जितने कि होने चाहिए। इसलिए सरकार का ध्यान आकृष्ट करने के लिए आपको एक अमूमन बेसिकली डाटा बता देता हूं कि दो अब तक लगभग 6000 से अधिक लोगों, किसानों ने आत्महत्या की है केवल सूखे की वजह से। और बूंदे उत्तर बुंदेलखंड के एरिया को कई बार सूखा वर्ष घोषित किया गया है। अब आप बताइए कि जहां आजीविका का साधन नहीं रहेगा, सूखा पड़ता रहेगा, वहां के लोग माइग्रेट नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? अब जब लोग माइग्रेट करेंगे तो कहां जाएंगे? आसपास के क्षेत्र जाएंगे, चाहे वो दिल्ली जाए, मुंबई जाए या इधर साउथ इंडिया की तरफ भाग जाए। और जब इस तरीके का आवागमन होता है तो आप देखिए कि मान लीजिए कि जो बुंदेलखंड का एरिया है, यहां से नीचे उतरेंगे तो आप इंदौर होते हुए महाराष्ट्र निकलेंगे, इधर जाएंगे तो मथुरा होते हुए दिल्ली निकल जाएंगे आप ऊपर, थोड़ा सा इधर आएंगे तो साउथ इंडिया आ जाएंगे, है ना। तो एक तरीके से ये ट्राई जंक्शन का भी काम करता है। और बुंदेलखंड का जो झांसी वाला क्षेत्र है या झांसी है, वो स्वर्णिम चतुर्भुज के बहुत नजदीक है। तो स्वर्णिम चतुर्भुज के नजदीक होने का कारण वहां कनेक्टिविटी तो है लेकिन पर्याप्त मात्रा में नहीं है, तो यह संसाधन वहां तक नहीं पहुंच पाता है।
भूजल दोहन नहीं हो पाता है अच्छे से, निवेशक इन्वेस्ट नहीं इन्वेस्ट नहीं कर पाते हैं वहां पर। फिर जब इन सारी बातों का अभाव होता है तो इतनी समस्याओं का समाधान निकालना मुश्किल हो जाता है, इसलिए इन सारी समस्याओं का समाधान नहीं हो पाता है। मैं इसी ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट की बात कर रहा था आपसे कि ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में हम देखेंगे, आप एक चीज देखिए, बुंदेलखंड का जो एरिया है, ठीक है, यह आपको एमपी का एरिया दिखा रहा है, मध्य प्रदेश का। आप देखिए मध्य प्रदेश में क्या हो रहा है कि भूमि अधिक है, लोग कम है, भूमि अधिक है, लोग कम है, दैट मीन्स जनघनत्व तो कम होगा, ठीक है। भूमि का एक टुकड़ा है, इस पे इतने लोग रह रहे हैं तो कम टुकड़े होंगे भूमि के। सेम अपोजिट कंडीशन देखिए उत्तर प्रदेश में, यहां भूमि कम है, लोग अधिक हैं, तो जब भूमि कम होगी और लोग अधिक होंगे तो भूमि का टुकड़ा अधिक होगा, और जब भूमि का टुकड़ा अधिक होगा तो हमें लैंड रिफॉर्म की आवश्यकता पड़ेगी, हमें चकबंदी कानून लाने पड़ेंगे, हमें किसानों को या लघु किसान हो, सीमांत किसान हो, उनको सहायता देनी होगी। तो हम सरकार से कहेंगे कि आप एमएसपी इसमें सुधार लाइए, आप पीडीएस को सरकार तक पहुंचाइए, आम जनता तक पहुंचाइए, तो ये प्रभाव पड़ता है। और इसका प्रभाव बुंदेलखंड पर कैसे पड़ता है, क्योंकि वह शुरू से ही, मतलब आरंभ से ही अति पिछड़ा क्षेत्र रहा है, समृद्ध होने के बावजूद भी, तो इसका प्रभाव पड़ता है, आर्थिक विकास रुक जाता है, यहाँ पर संसाधन की कमी हो जाती है। इस तरीके की कई ऐसी चीज हैं जहां पर यह चीज है। दूसरी बात कि 78% ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट बताता है कि यहाँ की जो डेमोग्राफी है वह अभी भी 78% ग्रामीण है, शहरी कम है। अब शहरी लोग कम हैं या शहरी अर्थव्यवस्था कम होगी तो वह अनस्किल्ड लोग ज्यादा होंगे, और अनस्किल्ड लोग जहां ज्यादा होंगे तो वहां कुशल श्रम नहीं मिल पाएगा, कुशल श्रम नहीं होगा। दैट मीन्स हमें आवश्यकता है किस चीज की, शिक्षण की। आप शिक्षण दीजिए। सरकार ने क्या किया, लो भाई राष्ट्रीय नीति पॉलिसी, शिक्षा नीति, उसने शिक्षा नीति दिया। शिक्षा नीति इसमें क्षेत्रीय सरकार ने क्या किया, एंटरप्रेन्योरशिप जोड़ा।
कि भाई आप ट्वेल्थ से ही वोकेशनल कोर्स कीजिए, नई डिग्री लीजिए, ताकि डिग्रियां काम आए और आप अपना उद्यम लगा सकें, आपको मोटिवेशन मिल सके। ठीक है, तो इन सारी बातों को लेकर ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है। बाकी कुछ फैक्ट्स हैं कि वहां का जनघनत्व, अमूमन मैं केवल आपको इतना हिंट कर देता हूं, फैक्ट तो नहीं, लेकिन अमूमन इतना हिंट करता हूं कि यहाँ जो जनघनत्व है, बुंदेलखंड का जनघनत्व, केवल बुंदेलखंड का जनघनत्व यूपी के बुंदेलखंड के जनघनत्व से अधिक है। ठीक, अब जब बुंदेलखंड की बात करेंगे तो वहां भी दो चीजें आती हैं, एमपी वर्सेस यूपी। यह ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट बताता है कि एमपी का जनघनत्व कम है और यूपी का जनघनत्व अधिक है। अब आपके मन में यह बात बताइए कि मैंने जो आरंभ में यह प्रश्न किया था आपसे कि अपनी समृद्धि, इतनी समृद्धि होने के बावजूद या बुंदेलखंड के विकास के संदर्भ में उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड एमपी मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड की अपेक्षा समृद्ध क्यों नहीं है? संसाधन है वहां पर, निवेशक के लिए संभावनाएं हैं, उद्योग हैं, बावजूद इसके वहां की जो भूमि है और वहां के जो श्रम संसाधन है उस योग्य नहीं है या उतने लाभकारी नहीं है। ठीक है, उसके बाद सामाजिक कारण मैंने आपको बताया कि सामाजिक कारण क्या होता है, क्या कि वहां पर डिसेंट्रलाइजेशन नहीं है, लोग जो है अपने हिसाब से निर्णय लेते हैं, भूमि संरचना उत्खात टाइप की है कहीं कहीं, जो चंबल वगैरह वगैरह वाला एरिया है एमपी का, या जो उससे सटे हुए क्षेत्र हैं, नर्मदा सोन वाले क्षेत्र। ठीक है, तो ये सारा कारण हो सकता है। तो ये पिछड़ेपन का जो अब तक रीजन चल रहा था, ये पिछड़ेपन की चीजें थी। अब पिछड़ेपन का कारण मैंने सूखा बताया आपको, गरीबी बताया, खाद्य सुरक्षा बताया, अशिक्षा, निम्न स्वास्थ्य बताया। इसका कारण मैंने बताया कि वार्षिक वर्षा में कमी, और इसका कारण क्या हो सकता है वार्षिक वर्षा में कमी का कारण? तापांतर, ठीक है, जलवायु का प्रवाह, वायु प्रवाह, या फिर आ, ये जो अवस्थ भौगोलिक अवस्थिति। और इससे क्या होता है, किसान कर्ज में डूब जाते हैं। एक नॉर्मल ओवरव्यू है, किसान कर्ज में डूबते हैं और आत्महत्या करने को मजबूर हो जाते हैं। ठीक है, तो ये कारण है, मतलब ये कारण है और ये इसके कारण होता है और इसका परिणाम ये होता है। गरीबी, संसाधनों तक सीमित पहुंच नहीं होगा, आपकी मूलभूत आवश्यकता पूरी नहीं हो पाएगी, तो आप क्या करेंगे, आप आर्थिक रूप से पिछड़ेपन का अनुभव करेंगे और इससे घरेलू हिंसा, सामाजिक बहिष्कार, ये सारी चीजें बढ़ेंगी। ठीक, खाद्य और सुरक्षा असमानता, चाहे उसमें लैंगिक असमानता हो, सामाजिक असमानता हो। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट बताती है कि यहाँ एस सी एस टी ज़्यादा है बुंदेलखंड में, एस सी एस टी ज़्यादा है, खास करके शहरिया। उसके बाद जब खाद्य और सुरक्षा होगा तो क्या होगा, पोषण संबंधी अकाल। पोषण ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में किस चीज की आवश्यकता होती है ये बताइए। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट मुख्यतः शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन स्तर, इस चीज को डिनोट करता है। और जब जीवन स्तर ही न्यून रहेगा, कम रहेगा, स्वास्थ्य न्यून रहेगा, शिक्षाएं नहीं मिलेगी, फिर उस क्षेत्र का विकास कैसे होगा, वहां कुपोषण होगी ही। और यह कारण क्या बनेगा, संस्थागत अभाव इसका मुख्य कारण होगा। ठीक है, इसी तरीके से औद्योगिकीकरण का अभाव मैंने बताया क्यों होगा, क्योंकि निवेशक नहीं आएंगे यहाँ पर, इन्वेस्ट नहीं करना चाहेंगे क्योंकि उनको उनकी सुविधाएं नहीं मिलेंगी। और कहने का अर्थ अपर्याप्त संरक्षण, जो मैंने ट्रिपल टी, ट्रिपल ई और ए आई I D की बात की, उससे बेरोजगारी बढ़ेगी, बेरोजगारी बढ़ेगी तो लोग माइग्रेट करेंगे, माइग्रेट करेंगे तो इस, इस जनसंख्या का दबाव दूसरे क्षेत्रों पर अधिक पड़ेगा। जैसे यहाँ के लोग यदि दिल्ली गए तो दिल्ली पर जनसंख्या दबाव बढ़ेगा, और जब जनसंख्या दबाव बढ़ेगा वहां तो वहां अनस्किल्ड लेबर वहां से वो फिर बाहर करेंगे, क्योंकि वो अब संतुलित करना चाहेंगे स्वयं को। तो जब वहां से वो बाहर करेंगे तो फिर से वापस ये घूम कर आएंगे, अनस्किल्ड के वो अनस्किल्ड ही रह गए, रोजगार भी छूटा और आय की समान असमानता भी बढ़ी, आय विषमता बढ़ी, आय की समानता घटेगी तो आय विषमता बढ़ेगी। ठीक है, तीसरा क्या है कि खराब कनेक्टिविटी, खराब कनेक्टिविटी मतलब पहुंच नहीं है, सरकार आम जनता तक नहीं पहुंच पा रही है, आम जनता सरकार तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। बुनियादी ढांचे का अभाव होता है इसका कारण, और मूलभूत सुविधाओं तक सीमित पहुंच होती है। राजनीतिक समस्याएं कहने का अर्थ है कि सरकार अस्थिर होती है, जब सरकार अस्थिर होती है या जब कोई पॉलिटिकल पार्टी केवल राजनीतिक लाभ के लिए काम करती है तो उसका प्ले, उसकी प्लानिंग नहीं हो पाती है, अस्थिर नियोजन होता है, तो अस्थिर नियोजन होगा तो उसका मैनेजमेंट नहीं हो पाएगा, और जब मैनेजमेंट नहीं होगा, स्किल नहीं हो डेवलप हो पाएगा, कोई प्लानिंग नहीं हो पाएगी, तब क्या होगा कि यहाँ पर कोई चीजें डेवलप नहीं कर सकती हैं, कोई चीजें विकसित नहीं हो पाती हैं और यह पिछड़ेपन का एक कारण बनेगा। और उसका सबसे ज्यादा आप प्रभाव देख सकते हैं अल्प विकसित पर्यटन के रूप में। क्योंकि बुंदेलखंड में इतने सारी किलाएं हैं, आ, मतलब प्राचीन काल तो नहीं कह सकते, लेकिन मध्यकाल से लेकर के आप वेद व्यास की जन्मस्थली है वहां पर, उसके बाद बुंदेल जो राजा थे, राजा राम थे, उनका किला है, छत्रसाल वगैरह का किला है वहां पर, झांसी का किला है। इस तरीके की ए, आ, मतलब सांस्कृतिक हिरास, सांस्कृतिक धरोहर है, लेकिन उसका विकास नहीं हो पाया, जिससे उसका विकास अवरुद्ध हुआ और वह क्षेत्र पूरी तरीके से विकसित नहीं हो सका। अब आगे आते हैं सरकार के प्रयास। सरकार इसके लिए क्या-क्या प्रयास कर रही है, तो सरकार के प्रयास में आप दो तीन चीजें देख सकते हो। मैंने एक ओवरव्यू केवल दिया कि सरकार वाटर कंजर्वेशन कर रही है, जल बचा रही है, नेचुरल रीजनरेशन ऑफ फॉरेस्ट, पुनर्वनीकरण कर रही है, सस्टेनेबल फार्मिंग कर रही है, सॉइल लैंड मैनेजमेंट कर रही है, इस तरह कई चीजें कर रही है। यहाँ पर देखिए भूमि बैंक का जिक्र होगा आपका, भूमि बैंक, ठीक है, सॉरी लिख देता हूं, भूमि बैंक, इस तरीके की चीजें। फिर जो है skill and enterprises, livelihood security, ये वुमेन लीडिंग चेंज, क्योंकि ऐसे भी महिलाओं का प्रतिशत श्रम भागीदारी में कम होता है, तो इस तरीके की चीजें वो कर रही है सरकार, ऐसी चीजें चला रही है और इसको डेवलप करने का प्रयास कर रही है। तो आपको ये चीज तो देखना पड़ेगा। और मैं केवल एक ओवरव्यू दिया इस चीज का कि आपको ये सारी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा मेंस को क्लियर करने के लिए, और यह सारी चीजें आवश्यक है। इस चीज पर जब तक आप ध्यान नहीं देंगे, जब तक ग्रीन एनर्जी जैसे वर्ड आपके मन में नहीं घूमेंगे, क्षेत्रीय विकास वर्ड नहीं घूमेगा, आधारभूत संरचनाएं नहीं घूमेगी, अटल इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन नहीं घूमेगा आपके माइंड में, या फिर ready to allot, ready to allot वाला जो शब्द है, दो चार शब्द मैं केवल इसलिए कह रहा हूं कि आप इस चीज पर फोकस हो। आपको यह चीज देखना पड़ेगा कि कुछ कुछ कीवर्ड्स हैं जिस पर कि यूपीएससी प्रश्न, यूपीपीसीएस प्रश्न बनाती है और यही कीवर्ड्स आपको नंबर दिलाएगा। तो इस टाइप के वर्ड जैसे उद्योग बंधु, निवेश मित्र, इस टाइप के जो वर्ड हैं यह सब सरकार के प्रयास हैं। सरकार यूपीपीसीएस सरकार जो है उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र को आगे ले जाने के लिए किस किस टाइप के प्रयास कर रही है, ये सारे प्रयास हैं। रक्षा क्षेत्र का कॉरिडोर बना रही है, आपको पता होना चाहिए। मैं केवल जाते जाते इतना बता देता हूं कि रक्षा क्षेत्र कॉरिडोर जो है भारत में दो ही जगह आया था, और यह उत्तर प्रदेश में और तमिलनाडु में आया था। तो उत्तर प्रदेश में जो आया था उसमें लखनऊ, लखनऊ, कानपुर, झांसी, इस टाइप के जो क्षेत्र थे, आगरा, अलीगढ़ और चित्रकूट, इसको ये नोड्स थे। और इसके लिए एक नोडल एजेंसी थी जिसने उत्तर प्रदेश विकास प्राधिकरण जो था, जो दिल्ली कोलकाता स्वर्णिम चतुर्भुज है या दिल्ली कोलकाता स्वर्णिम जो मार्ग है, उस मार्ग को कनेक्ट करना है इससे, ठीक है। और उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे जो कर, गलियारा है उससे भी इसको जोड़कर रखना है। तो इसके लिए यूपीईआईडीए, यूपीईआईडीए को नोडल एजेंसी बनाया गया कि यह मिलकर के मतलब यूपीईआईडीए स्थानीय सरकार के साथ मिलकर के या राज्य सरकार के साथ मिलकर के इस क्षेत्र में रक्षा क्षेत्र या रक्षा औद्योगिक रक्षा कॉरिडोर निर्माण करेगी, ठीक है। तो आज की क्लास में हम इतना ही लेंगे। आपको हमने बुंदेलखंड का ओवरव्यू दिया, बुंदेलखंड के बारे में बताया। और यह देखिए, हमने अब तक हमने जैसे पढ़ाया आपको, जितने भी बच्चे देख रहे हैं इस वीडियो को, वह इस बात को श्योर करें कि आप जो पढ़ रहे हैं वो आपके लिए कितना उपयोगी है, जो आपको बताया जा रहा है वो या जो टीचर बता रहे हैं वो टीचर वास्तव में आपके लिए उपयोगी है या नहीं है। इसके लिए क्या करना है आपको कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखिए और अपना सिलेबस देखिए कि टीचर कहीं मार्ग से तो नहीं भटक रहे हैं या आपको कहीं दिशाहीन करने का प्रयास तो नहीं कर रहे हैं, आपके मार्गदर्शन में कमी तो नहीं ला रहे। इसके लिए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के पैटर्न को देख करके, उसके सिलेबस को देख करके आप अपनी तैयारी को आगे रखिए, टीचर के मार्गदर्शन में आगे बढ़िए। और इस प्रकार को, इस तरीके से आप यह देखेंगे कि अब तक जो मैंने पढ़ाया बुंदेलखंड क्षेत्र के औद्योगिक विकास में खनिजों के महत्व, आप मैंने बताया कि वहाँ कितने सारे खनिज होते हैं और खनिज का महत्व क्या हो सकता है। वहाँ खनन होगा, वहाँ पर निवेशक आएंगे, रोजगार मिलेगा, आजीविका बढ़ेगी, खाद्य स्तर बढ़ेगा, पोषण स्तर बढ़ेगा, स्वास्थ्य बढ़ेगा, शिक्षा बढ़ेगा, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ेगा, लोग बाहर घूमना पसंद करेंगे, पर्यटन बढ़ेगा, ठीक है, लोग वहां से आना शुरू करेंगे। बाहरी बाहरी जो माइग्रेट, जो लोग यहाँ से स्थानीय माइग्रेट हुए हैं वो बाहर से आना शुरू करेंगे तो उनको स्थानीय रोजगार मिलेगा। फिर यह क्वेश्चन सांस्कृतिक का है, लेकिन देखिए सांस्कृतिक क्षेत्र के रूप में भौगोलिक विवरण, तो अब देखिए इसका आप यदि मैप बना करके भी यूपी का यदि आप मैप बना देते हैं किसी तरीके से, चूंकि मैप हमारा उतना नहीं है, आप यूपी का मैप बना करके केवल यह बता दें कि यहाँ पर यह गढ़ है, यह किला है, यह सांस्कृतिक धरोहर है, यह तालाब है पुराना, या यह इसकी जन्मस्थली, तो आपको मार्क्स ऐसे भी मिल जाएगा। कहने का अर्थ है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मॉडल क्वेश्चन क्या हो सकता है कि बुंदेलखंड के जलवायु और कृषि की विशेषताएं क्या है, ठीक, बुंदेलखंड क्षेत्र में जल संकट और उसके समाधान हेतु सरकार द्वारा उठाए गए प्रयास क्या हैं, बुंदेलखंड की प्रमुख जनजातियां और उसकी सामाजिक संरचना पर चर्चा करें, बुंदेलखंड क्षेत्र में पर्यावरणीय समस्याओं और उनके निवारण के उपायों पर विस्तार से चर्चा करें, बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण बीडा के महत्व की चर्चा कीजिए। तो मैंने इन सारी बातों की चर्चा क्लास में की और आप इस आधार पर इसके प्रश्न सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो होमवर्क आपका यह रहा कि आप सबसे पहले रिवीजन कीजिए, बुंदेलखंड को पढ़िए, इसका रिवीजन कीजिए, मेंस के आंसर सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, यानी आंसर प्रैक्टिस कीजिए, फिर फैक्ट को निष्कर्ष तक ले जाइए आप, कंक्लूजन तक, या मेहनत थोड़ा करना पड़ेगा भाई, आपको ऊपर बढ़ना है, आपको ऊपर आना होगा, अपना स्तर ऊपर उठाना पड़ेगा आपको। आप यहां आइए, फिर अपना मूल्यांकन कीजिए। और यह बात आप जरूर कमेंट में बताइएगा कि यदि आपको यह सीरीज अच्छी लगी या इस सीरीज को कंटिन्यू करना चाहिए तो हम जरूर इस सीरीज को इसी प्लेटफॉर्म पर कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, और दो मिनट के समरी में हमने बुंदेलखंड का परिचय जाना यूपी के साथ। ठीक है, वो आकृतिक संरचना जानी, अपवाह तंत्र जाना, जलवायु, खनिज संसाधन जाने, उसके क्षेत्र के झील, तालाब, सिंचाई व्यवस्था, ये सारी चीजें जानी। ठीक है, और अब अंतिम में आप लोगों से यही कहूंगा कि आप इन सारे चीजों का रिवाइज करते रहिए, हमें बताते रहिए, हमसे जुड़े रहिए, और जैसा भी आपका राय हो, आपके विचार हो, आपकी डिमांड हो, हमें इस यूट्यूब पर जरूर बताइए। हम आपके साथ आपके तैयारी के लिए पूरी तरीके से समर्पित हैं। यह पीडब्ल्यू आपको उस स्तर तक लेकर जाएगा जो आपके सपनों में या आपके लक्ष्य को लेकर चलता है, या आप जिस सपने के साथ जी रहे हैं या जिस सपने के को जीना चाहते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you, फिर मिलते हैं, धन्यवाद।